हेलो एवरीवन, एक बार फिर से आप सभी का crazy gk trick के यूट्यूब प्लेटफॉर्म पर स्वागत है। तो देखिए, आज के इस सेशन में हम SSC CGL 2024 के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट करंट अफेयर को यहां पर डिटेल में डिस्कस करने वाले हैं। आप सभी को पता होना चाहिए कि SSC CGL 2024 के लिए प्री का जो एग्जाम है वो 9 सितंबर को शुरू होगा और 26 सितंबर तक ये आयोजित किया जाएगा। हर एग्जाम में एसएससी में देखिए करंट अफेयर से आपको ऑलमोस्ट 5 क्वेश्चन पूछे जाते हैं। ऑन एवरेज अगर हम देखें तो 5 क्वेश्चन पूछे जाते हैं। यहाँ पर 5 क्वेश्चन 10 नंबर बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं। कभी-कभी हमने देखा है कि SSC CGL के एग्जाम में हमको 7 से 8 क्वेश्चन भी देखने को मिले हैं। हम यहाँ पर मोटे तौर पर 5 क्वेश्चन पकड़ के चलते हैं। 10 नंबर SSC CGL के एग्जाम में आपके पक्के हो जाएंगे अगर आपने लास्ट मोमेंट में लास्ट टाइम रिवीजन का ये सिंगल वीडियो देख लिया। हम यहाँ पर रैपिड रिवीजन करने वाले हैं, एमसीक्यूज फॉर्म में क्वेश्चन आंसर कलेक्ट करेंगे। 200 प्लस एमसीक्यूज को हम यहाँ पर डिटेल में डिस्कस करने वाले हैं। एक एक क्वेश्चन को ध्यान से सुनिएगा। लास्ट टाइम में आप ये वीडियो देखकर जरूर जाइएगा क्योंकि यहीं से आपको SSC CGL 2024 में क्वेश्चन देखने को मिल सकते हैं। सभी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन को यहां पर हमने क्लब किया है जो कि आने वाली एग्जाम में हमसे पूछे जा सकते हैं। तो ध्यान से एंड तक बने रहिए। लास्ट टाइम रिवीजन है ये, देख के जरूर जाइएगा एग्जाम में इस वीडियो को। शुरू करते हैं बिना देर किए SSC CGL 2024 के लिए करंट अफेयर के टॉप 200 एमसीक्यूज को हम यहां पर डिस्कस करेंगे। सबसे पहला क्वेश्चन देखिए, नाटो शिखर सम्मेलन 2024 का आयोजन किस देश में किया गया? यहां पर एक और चीज मैं आपको बता दूं कि हमने यहां पर जो कंपाइल किए हैं क्वेश्चन आंसर वो हमने लास्ट 1.5 से 2 साल के आ, हमने कंपाइल किए हैं, हमने यहां पर मर्ज किए हैं क्योंकि हर एग्जाम में 1.5 से 2 साल तक का करंट अफेयर पूछा जा रहा है। तो अधिकतर क्वेश्चन हमारे 2024 और मिड 2023 के बाद के हैं, लेकिन फिर भी हमने कुछ क्वेश्चन को क्लब किया है जो कि 2023 में शुरुआती दौर के भी देखने को मिल सकते हैं। सारे इंपॉर्टेंट है, इसलिए यहां पर सेशन पूरा इंपॉर्टेंट हो जाता है। नाटो शिखर सम्मेलन 2024 का आयोजन किस देश में किया गया? तो नाटो शिखर सम्मेलन 2024 का हाल ही में आयोजन किया गया था कहां पर? USA, United States of America. USA में नाटो शिखर सम्मेलन 2024 का हाल ही में आयोजन किया गया है वॉशिंगटन डीसी में। नाटो के बारे में आपको पता होगा, नॉर्थ अटलांटिक ट्रीटी ऑर्गेनाइजेशन के नाम से नाटो को जाना जाता है। सेकेंड वर्ल्ड वॉर के बाद 1949 में इसकी स्थापना की गई थी। 2024 में नाटो का 32वां सदस्य देश जानते कौन बना है? स्वीडन।
कौन बना? स्वीडन। तो क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट है। नाटो शिखर सम्मेलन 2024 में यूएसए में आयोजित किया गया। आगे बढ़ेंगे। हाल ही में हेमिस मठ महोत्सव का आयोजन किस राज्य में किया गया? हेमिस मठ महोत्सव की बात करें तो इसका आयोजन किया जाता है भारत के लद्दाख राज्य में। भारत के लद्दाख लद्दाख में बौद्ध धर्म के जो अनुयायी है उनमें यह दो दिवसीय वार्षिक कार्यक्रम या महोत्सव आयोजित किया जाता है। इसे वहां पर हेमिस सेशु के नाम से भी जाना जाता है। आप हेमिस मठ महोत्सव याद रखिए, काम हो जाएगा। हाल ही में इसका आयोजन कहां किया गया? भारत के लद्दाख राज्य में। इसके बाद पहले खेलो इंडिया पैरा गेम्स 2023 की पदक तालिका में कौन सा राज्य पहले स्थान पर रहा? First Khelo India para games 2023 की मेडल टेली में पहले स्थान पर रहा है कौन? भारत का हरियाणा राज्य। आंसर हो जाएगा आंसर ए। पहले पेरो आ, पहले खेलो सॉरी पहले पैरा खेलो इंडिया गेम्स 2023 का जो आयोजन है नई दिल्ली में किया गया था। यहां पर हरियाणा ने ऑल ओवर 105 मेडल अपने नाम किए। कितने? 105। इसमें से 40 गोल्ड है, इसके अलावा 39 सिल्वर और 26 ब्रॉन्ज मेडल। ऑल ओवर 105 मेडल जीतकर हरियाणा राज्य पहले खेलो इंडिया पैरा गेम्स 2023 में पहले स्थान पर रहा है। ठीक है, कौन? भारत का हरियाणा राज्य। हरेला त्योहार किस राज्य में मनाया जाता है? देखिए आर्ट एंड कल्चर से शुरुआत में हमने क्वेश्चन रखे हैं, आगे हमको हर कैटेगरीज के क्वेश्चन मिलेंगे, लेकिन आर्ट एंड कल्चर से एसएससी सबसे ज्यादा क्वेश्चन पूछता है, सबसे ज्यादा टारगेट करता है, इसीलिए सबसे पहले इनको ध्यान से सुनो। हरेला त्योहार किस राज्य में मनाया जाता है? हरेला त्योहार की बात करें तो यह मनाया जाता है भारत के उत्तराखंड राज्य में। कहां पर? उत्तराखंड। उत्तराखंड का एक प्रमुख लोक पर्व के रूप में इसे सेलिब्रेट किया जाता है, साल में तीन बार। हिंदू अगर कैलेंडर को देखें तो चैत्र, श्रावण और अश्विन माह में हर साल मनाया जाता है हरेला उत्सव। कहां पर? उत्तराखंड राज्य में। नवा महिला फीफा फुटबॉल वर्ल्ड कप 2023 किसने जीता? नवा महिला फीफा फुटबॉल वर्ल्ड कप 2023 की बात करें तो इसका खिताब अपने नाम किया है स्पेन ने। किसने? स्पेन ने। तो स्पेन हो जाता है नाइन्थ महिला फीफा फुटबॉल वर्ल्ड कप का विनर। और रनर अप कौन रहा? तो रनर अप रहा है यहां पर इंग्लैंड। कौन रहा? इंग्लैंड। तो विनर हो गया स्पेन और रनर अप हो गया इंग्लैंड। आयोजन कहां हुआ? तो नवा महिला फीफा फुटबॉल वर्ल्ड कप 2023 का आयोजन संयुक्त रूप से ऑस्ट्रेलिया और न्यूजीलैंड में किया गया था। ऑस्ट्रेलिया और न्यूजीलैंड में इसके मैचेस आयोजित करवाए गए थे। विनर रहा स्पेन और किसे हराकर इसने ये वर्ल्ड कप जीता स्पेन ने? तो इंग्लैंड को हराकर जीता है। नवा महिला FIFA football world cup 2023, winner Spain, runner up England.
इंटरनेशनल क्रिकेट में टाइम आउट होने वाले पहले खिलाड़ी कौन है? इंटरनेशनल क्रिकेट में टाइम आउट होने वाले पहले खिलाड़ी एंजेलो मैथ्यूज है। किस देश से आते हैं जानते हैं? ये हैं श्रीलंका के। लास्ट ईयर 2023 में जो वनडे वर्ल्ड कप हुआ था, इस वर्ल्ड कप में ऑस्ट्रेलिया ने ऑस्ट्रेलिया जीता था, आपको पता है वनडे वर्ल्ड कप 2023। इसमें श्रीलंका के बल्लेबाज एंजेलो मैथ्यूज टाइम आउट हो गए थे, टाइम आउट करार दे दिया गया था। फील्ड पर आकर एक पर्टिकुलर टाइम पीरियड में गेंद ना खेलना और टाइम मतलब एक पर्टिकुलर टाइम स्लॉट है कि क्रीज पर आकर आप, आकर आपको पहली गेंद खेलना चाहिए, तो वो टाइम खत्म हो गया और इन्होंने गेंद नहीं खेली, तो एंजेलो मैथ्यूज को टाइम आउट के आधार पर आउट दे दिया गया था। ये इंटरनेशनल क्रिकेट का एक नियम है। Fourth Khelo India winter games 2024 की मेडल टेली में पहले स्थान पर कौन सा राज्य रहा? तो fourth Khelo India winter games 2024 की बात करें तो इसकी मेडल टेली में पहले स्थान पर राज्य की बात करें तो ये रहा है भारत का कर्नाटक राज्य। ठीक है, fourth Khelo India winter games से ध्यान रखना 2024 के मेडल टेली में कर्नाटक राज्य पहले स्थान पर रहा है। ट्वेंटी फोर्थ शंघाई सहयोग संगठन शिखर सम्मेलन 2024 का आयोजन कहां किया गया? तो 24वें शंघाई सहयोग संगठन शिखर सम्मेलन 2024 का हाल ही में आयोजन किया गया है कजाकिस्तान के अस्ताना में। शंघाई सहयोग संगठन का 24वां शिखर सम्मेलन है 2024 में। कुछ समय पहले ही कजाकिस्तान की राजधानी अस्ताना में इस शिखर सम्मेलन का आयोजन किया गया। देखिए यहां पर यह ध्यान रखिएगा, अगर आपको इस टॉपिक की पीडीएफ चाहिए तो आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगी, वहां से, क्योंकि आपको देखिए प्रैक्टिस करना पड़ेगी, क्वेश्चन लगाने पड़ेंगे, तो पीडीएफ आपको डिस्क्रिप्शन में है, आप वहां से पीडीएफ को अवेल कर सकते हैं। इसके अलावा देखिए अगर आप करंट अफेयर 2024 ईयरली पैकेज को ज्वाइन करना चाहते हैं तो इस पर्टिकुलर पैकेज में आपको मंथली करंट अफेयर की ई बुक मिल जाएगी, ईयरली करंट अफेयर की जो हमारी शंखनाद ई बुक है वो हर मंथ आपको यहां पर अवेलेबल होगी दिसंबर 2024 तक। मंथली पीडीएफ आपको मिल जाएगी, मंथली करंट अफेयर का जो वीडियो आता है हमारे चैनल पर उसकी पीडीएफ आपको मिल जाएगी और मंथली क्विज भी आपको यहां पर ईयरली पैकेज में ही अवेलेबल है। और जो हमारा वन लाइनर करंट अफेयर आता है हर मंथ का, वो आपको यहां पर बोनस कंटेंट के रूप में सिंगल ईयरली पैकेज में अवेलेबल है। तो आप ज्वाइन कर सकते हैं करंट अफेयर 2024 के ईयरली पैकेज को, काफी बेनिफिट है। इंडिया की किसी भी एग्जाम में, चाहे वो स्टेट की हो सेंट्रल की हो, सब में करंट अफेयर के आपके यहीं से क्वेश्चन आने वाले। लिंक आपको इसकी नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। अगर आपका करंट अफेयर पूरा प्रिपेयर है, क्योंकि देखिए डेली करंट अफेयर में मैं आपको सारी चीजें पढ़ाता ही हूं मॉर्निंग में छह बजे आके, लेकिन अगर आपको प्रैक्टिस सेट लगाना है तो आप करंट अफेयर का एमसीक्यू सेशन ज्वाइन कर सकते हैं। 1000 प्लस करंट अफेयर 2023-24 के आपको यहां पर सिंगल शॉट मिल जाएंगे।
तो एसएससी की किसी भी एग्जाम में आप इस प्रैक्टिस सेट को लगाकर जा सकते हैं, आपका इंप्रूवमेंट आपको वहां पर देखने को मिल जाएगा। इसकी भी लिंक आपके लिए डिस्क्रिप्शन में है। और सबसे नया इवेंट Paris Olympic हुआ है, आपको पता होना चाहिए। तो यहां से हर एग्जाम में आपको चार साल तक क्वेश्चन पूछे जाने वाले हैं, क्योंकि अगला इवेंट चार साल बाद होगा ओलंपिक का। तो यहां पर देखिए ओलंपिक के इतिहास से लेकर अभी तक जो भी ओलंपिक के रिकॉर्ड्स रहे हैं, जो रिकॉर्ड टूटे हैं, उन सभी की इंपॉर्टेंट डिटेल्स और एमसीक्यूज आपको इस सिंगल ई बुक में अवेलेबल है Paris Olympic की। तो सभी लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। और इसके अलावा आप Root एप्लीकेशन और crazy gk trick एप्लीकेशन को प्ले स्टोर से डाउनलोड कर लीजिए, उस पर विजिट कीजिए, आपके लिए काफी कंटेंट वहां पर अवेलेबल है। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए। पचासवां जी सेवन समिट 2024 का आयोजन किस देश में किया गया? इंपॉर्टेंट है, जी सेवन समिट पूछी जाती है, आपको पता होना चाहिए। पचासवीं जी सेवन समिट 2024 का आयोजन हाल ही में किया गया था इटली में। आपको पता है जब हमारे यहाँ पर लोकसभा रिजल्ट आए थे चार जून को लोकसभा इलेक्शन के, उसके बाद भारत के जो वापस से पीएम बने नरेंद्र मोदी जी तीसरी बार, तो उन्होंने पहली विदेश यात्रा तीसरे टर्म में पता है कहाँ की है? इटली में, पचास जी सेवन समिट में भाग लेने के लिए। तो पचासवां जी सेवन समिट 2024 का आयोजन इटली के अपुलिया शहर में किया गया। शहर छोड़ दो, इटली याद रखो, काम हो जाएगा। कब से कब तक? तेरह से लेकर पंद्रह जून 2024 तक। पांच को रिजल्ट आया, दस ग्यारह तारीख के आसपास पीएम ने शपथ ले ली थी नरेंद्र मोदी जी ने, और उसके बाद वो रवाना हुए थे इटली के लिए तेरह से पंद्रह जून 2024 तक। जी सेवन समिट 2024, पचासवीं जी सेवन समिट है, ध्यान रखना, कहां आयोजित की गई? इटली में। अब यहां से क्वेश्चन और आ सकता है कि भैया इक्यावनवीं जी सेवन समिट का आयोजन कहां पर किया जाएगा अगले साल? तो इक्यावनवीं G seven summit next year आयोजित की जाएगी, पता है कहां पर? कनाडा। कहां पर? कनाडा। इसे भी याद रखना। तो पचासवीं जी सेवन समिट 2024 का आयोजन किया गया इटली में और इक्यावनवीं जी सेवन समिट आयोजित की जाएगी कनाडा में next year. Pro kabaddi league का दसवां सीजन किस टीम ने जीता है? प्रो कबड्डी लीग का दसवां सीजन जीता है हाल ही में पुनेरी पलटन ने। किसने जीता है? पुनेरी पलटन। ठीक है, फाइनल जो मुकाबला हुआ था वो पुनेरी पलटन और हरियाणा स्टीलर्स के मध्य में हुआ था, जहां पर पुनेरी पलटन ने 28-25 से हरियाणा स्टीलर्स को हराकर पहली बार ही प्रो कबड्डी लीग का खिताब जीता है पुनेरी पलटन ने। दसवां सीजन है, यह भी याद रखिएगा। तो प्रो कबड्डी लीग का दसवां सीजन विनर हो जाता है पुनेरी पलटन और रनर अप हो जाती है कौन? हरियाणा स्टीलर्स।
मुंबई की किस टीम को हराकर रणजी ट्रॉफी 2023-24 का खिताब जीता है? मुंबई ने, सॉरी, मुंबई ने किस टीम को हराकर रणजी ट्रॉफी 2023-24 का खिताब जीता? तो मुंबई ने रणजी ट्रॉफी 2023-24 के खिताबी मामले में या खिताबी जो मुकाबला था उसमें विदर्भ को हराकर यह खिताब अपने नाम किया है। किसको हराया? विदर्भ को। ठीक है, रणजी ट्रॉफी है 2023-24 की। मुंबई ने विदर्भ को 169 रनों से हराकर रिकॉर्ड बयालीसवीं बार रणजी ट्रॉफी का खिताब जीता है। सबसे ज्यादा बार रण, रणजी ट्रॉफी को मुंबई की ही टीम ने अपने नाम किया है, बयालीस बार। रनर अप कौन रहा 2023-24 के रणजी ट्रॉफी में? विदर्भ। किसने हराया? मुंबई ने। विमेंस प्रीमियर लीग के सीजन टू का खिताब दिल्ली कैपिटल्स को हराकर किस टीम ने जीता है? तो आपको पता है विमेंस प्रीमियर लीग का सेकेंड सीजन आयोजित किया गया था हाल ही में 2024 में, जिसमें दिल्ली कैपिटल्स को हराकर रॉयल चैलेंजर बेंगलुरु ने विमेंस प्रीमियर लीग का सेकेंड सी, सेकेंड सीजन अपने नाम किया है। ठीक है, तो याद रख सकते हैं। देखिए मेंस आईपीएल में तो कभी भी रॉयल चैलेंजर बेंगलोर जीता नहीं है, सही है। रॉयल चैलेंजर बेंगलुरु आईपीएल में तो कभी जीता नहीं, विराट कोहली वाली टीम। पर यहां पर विमेंस प्रीमियर लीग में सेकेंड जो सीजन है उसे ही रॉयल चैलेंजर बेंगलुरु ने अपने नाम किया है। ठीक है, तो नई दिल्ली के अरुण जेटली स्टेडियम में फाइनल खेला गया था दिल्ली कैपिटल्स और रॉयल चैलेंजर बेंगलुरु के मध्य में, जिसमें रॉयल चैलेंजर बेंगलुरु ने फाइनल में दिल्ली कैपिटल्स को हराकर दूसरा सीजन अपने नाम किया। इसके बाद आएंगे आ, बैडमिंटन प्रतियोगिता थॉमस कप और उबेर कप 2024 का खिताब किस देश ने जीता? तो बैडमिंटन प्रतियोगिता थॉमस कप और उबेर कप 2024 का जो खिताब है ये अपने नाम किया है इस बार चाइना ने। किसने? चाइना ने। दोनों ही बैडमिंटन की प्रतियोगिता है। ये क्वेश्चन भी एग्जाम में पूछे गए कि थॉमस कप और उबेर कप किस खेल से संबंधित है, तो दोनों ही बैडमिंटन की प्रतियोगिता है। इन दोनों के ही फाइनल में चाइना ने इंडोनेशिया को हराकर खिताब जीता है। थॉमस कप के फाइनल में भी चीन ने इंडोनेशिया को हराकर खिताब जीता 2024 का, और उबेर कप भी और थॉमस कप भी। ठीक है, ओके, तो विनर हो गया चाइना और रनर अप हो गया दोनों में इंडोनेशिया। आगे, भारत के पिचासीवें शतरंज ग्रैंड मास्टर पी श्याम निखिलम किस राज्य से संबंधित है? तो अगर भारत के पिचासीवें शतरंज ग्रैंड मास्टर की बात करें, पी श्याम निखिलम की बात करें, पहले तो हमको यही फैक्ट नोट करना चाहिए कि भारत के पिचासीवें शतरंज ग्रैंड मास्टर कौन, तो कौन हो गए? पी श्याम निखिलम। चौरासीवीं ग्रैंड मास्टर थी हमारी आर वैशाली।
ठीक है, आर प्रज्ञानंद की बहन है और वो दोनों भी तमिलनाडु से बिलोंग करते, दोनों ही शतरंज ग्रैंड मास्टर है। वर्ल्ड की पहली शतरंज ग्रैंड मास्टर भाई बहनों की जोड़ी। तो चौरासीवें शतरंज ग्रैंड मास्टर आर वैशाली भी तमिलनाडु से। और अब पी श्याम निखिलम भारत के पिचासीवें शतरंज ग्रैंड मास्टर, ये भी भारत के तमिलनाडु राज्य से बिलोंग करते हैं। ठीक है, तो तमिलनाडु के पी श्याम निखिलम को शतरंज ग्रैंड मास्टर घोषित किया गया है। भारत के पिचासीवें शतरंज ग्रैंड मास्टर कौन? पी श्याम निखिलम। चलिए <clears throat> आगे आएंगे। आईपीएल 2024 का खिताब कोलकाता नाइट राइडर ने जीता है। कितनी बार आईपीएल का खिताब कोलकाता नाइट राइडर ने अपने नाम किया? तो पहली चीज तो ये कि आईपीएल 2024 में विनर कौन? कोलकाता नाइट राइडर। ठीक है, इसने तीन बार आईपीएल का खिताब अपने नाम किया, शाहरुख खान की टीम है, है ना। देखिए जो फाइनल है 2024 का आईपीएल का, वो एम ए चिदम्बरम स्टेडियम में खेला गया था चेन्नई में। फाइनल मुकाबला खेला गया सनराइजर हैदराबाद और केकेआर के मध्य में, जिसमें कोलकाता नाइट राइडर मतलब केकेआर विनर रहा। तीसरी बार कोलकाता नाइट राइडर ने यह खिताब अपने नाम किया। सबसे पहली बार 2012 में केकेआर ने आईपीएल जीता था, फिर 2014 में जीता और अब 10 साल बाद 2024 में जीता। तो 2024 के आईपीएल में विनर हो गई कोलकाता नाइट राइडर और रनर अप कौन है? तो रनर अप हो जाएगी सनराइजर हैदराबाद। ठीक है, काव्या मारन की टीम है। 132वां डूरंड कप 2023 का खिताब किसने जीता? जानते हैं डूरंड कप किस खेल से संबंधित प्रतियोगिता है? बिल्कुल सही, फुटबॉल से संबंधित प्रतियोगिता है। 132वां डूरंड कप 2023 का जो खिताब है यह हाल ही में अपने नाम किया था मोहन बागान ने। किसने? मोहन बागान। तो कोलकाता का क्लब है मोहन बागान, इसने 132वें डूरंड कप 2023 का खिताब जीता। टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप 2024 में मैन ऑफ द सीरीज का खिताब किसे दिया गया? तो टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप 2024 में मैन ऑफ द सीरीज का खिताब दिया गया जसप्रीत बुमराह को। ऑब्वियस सी बात है, टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप जो हम जीते हैं उसमें फाइनल में जसप्रीत बुमराह का बहुत ही अहम योगदान था। तो टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप 2024 में मैन ऑफ द सीरीज का जो खिताब है, पूरे सीजन में ही अच्छा प्रदर्शन किया था जसप्रीत बुमराह ने, है ना। फाइनल मुकाबला खेला गया था दक्षिण अफ्रीका और भारत के मध्य में और भारत ने यह टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप जीता है सेकेंड टाइम। सबसे पहली बार 2007 में जब टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप की शुरुआत की गई थी तो पहला सीजन भी इंडिया ने ही अपने नाम किया था, फर्स्ट सीजन। ठीक है, और अब 2024 में इंडिया ने सेकेंड टाइम इसे अपने नाम किया। Man of the series Jasprit Bumrah है और फाइनल मैच में मैन ऑफ द मैच घोषित किए गए थे विराट कोहली। कौन? Virat Kohli. Man of the series से क्वेश्चन है तो ये कौन? जसप्रीत बुमराह।
बगवाल मेले या देवी धुरा मेले का संबंध किस राज्य से? बगवाल मेला या देवी धुरा मेला भारत के उत्तराखंड राज्य में आयोजित किया जाता है। कहां पर? उत्तराखंड। उत्तराखंड में यह रक्षाबंधन पर आयोजित किया जाता है। मतलब जो श्रावण मास की जो पूर्णिमा आती है उसमें बगवाल मेला देवी धुरा मंदिर पर आयोजित किया जाता है, देवी धुरा क्षेत्र में उत्तराखंड में। तो इसका नाम पड़ा है बगवाल मेला या देवी धुरा मेला। पत्थर मार मेला भी बोलते हैं इसको उत्तराखंड में, ठीक है ना। तो उत्तराखंड राज्य में वाराही देवी मंदिर पर, है ना, देवी धुरा मंदिर भी कहा जाता है। प्रतिवर्ष रक्षाबंधन के अवसर पर श्रावण पूर्णिमा को बगवाल मेले का आयोजन किया जाता है, जिसे पत्थर मार मेला भी कहा जाता है। कहां पर? उत्तराखंड राज्य में। याद रखना, ये तीन बार हमने एसएससी के एग्जाम में क्वेश्चन देखा है, नोट कीजिएगा। Paris Olympic 2024 के लिए भारतीय टीम का शेफ डी मिशन किसे नियुक्त किया गया था? तो Paris Olympic 2024 में भारतीय टीम का शेफ डी मिशन घोषित किया गया था गगन नारंग को। कौन है जानते हैं? भारतीय शूटर है गगन नारंग, ठीक है। तो Paris Olympic 2024 में भारतीय टीम का शेफ डी मिशन गगन नारंग को घोषित किया गया था। त्रिशूर पूरम उत्सव का आयोजन किस राज्य में किया जाता है? तो त्रिशूर पूरम उत्सव की बात करें तो इसका आयोजन किया जाता है भारत के केरल राज्य में। कहां पर? केरला। केरल में एक मंदिर है वड़क्कुनाथन मंदिर, ठीक है। यहां पर नगर के बीचों बीच त्रिशूर पूरम उत्सव आयोजित किया जाता है। इस उत्सव में जो मेन हाईलाइट होती है, जो आकर्षण का केंद्र होता है ना, वो हाथियों की एक रैली होती है, जिसमें हाथियों की पीठ पर रंग बिरंगी छतरियों का प्रदर्शन किया जाता है, छतरियों का, ठीक है, रंग बिरंगी छतरियां लगाकर जो सजे धजे हाथी आते हैं यात्रा में। त्रिशूरपुरम उत्सव है ये, केरल राज्य में मनाया जाता है, वड़क्कुनाथन मंदिर में, नगर के बीचों बीच। आंसर हो जाएगा केरल। चिथिरई महोत्सव भारत के किस राज्य में मनाया जाता है? तो चिथिरई महोत्सव मनाया जाता है दक्षिण भारत में, भारत के तमिलनाडु राज्य में। कहां पर? तमिलनाडु। तमिलनाडु के मदुरै में एक नदी है वैगई नदी, इसके किनारे आयोजित किया जाता है चिथिरई महोत्सव, जो वहां पर भगवान कल्ल झागर को समर्पित है। क्षेत्रीय स्थानीय देवता हैं, कल्ल झागर के रूप में पूजे जाते हैं। तो तमिलनाडु के मदुरै में वैगई नदी के किनारे आयोजित किया जाता है चिथिरई महोत्सव। त्रिशूरपुरम महोत्सव केरल और चिथिरई महोत्सव तमिलनाडु, याद रहेगा, ठीक है। तिरपनवा दादा साहब फाल्के अवार्ड से किसे सम्मानित किया गया? तिरपनवा दादा साहब फाल्के अवार्ड दिया गया है एक्ट्रेस वहीदा रहमान।
काफी मूवीज है इनकी, है ना, नाइनटीन एटी, नाइनटीन सेवेंटी के दौर की अभिनेत्री रही है। तो वहीदा रहमान को तिरपनवा दादा साहब फाल्के पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। हाल ही में भरतनाट्यम नृत्य की नृत्यांगना भी है, कौन? वहीदा रहमान। ठीक है, तो तिरपनवें दादा साहब फाल्के अवार्ड से वहीदा रहमान को सम्मानित किया गया। आगे आइए, हाल ही में माता खीर भवानी मेले का आयोजन किस राज्य में किया गया? इंपॉर्टेंट, मैंने आपको बोला है आर्ट एंड कल्चर के जितने भी क्वेश्चन है स्पेशली नोट करके जाना, सारे एसएससी पूछता है। खीर भवानी मेला जम्मू कश्मीर राज्य में आयोजित किया जाता है। कहां पर? जम्मू कश्मीर राज्य। भारत के जम्मू कश्मीर राज्य में खीर भवानी मंदिर है, दुर्गा देवी को समर्पित। वहां पर क्योंकि माता जी को खीर का भोग लगता है, तो जो मेला आयोजित होता है वो खीर भवानी मेले के नाम से जाना जाता है। कहां पर? आ, भारत के जम्मू कश्मीर राज्य में। आंसर सही लिया हमने, जम्मू कश्मीर। ठीक है, बिहू कुहू महोत्सव का संबंध किस राज्य से है? तो बिहू कुहू महोत्सव, देखिए एक बिहू नृत्य की बात करता तो वो अलग क्वेश्चन हो जाता, यहां पर बिहू कुहू महोत्सव की बात हो रही है, तो ये भारत के अरुणाचल प्रदेश राज्य से संबंधित है। बिहू कुहू महोत्सव है। ठीक है, भारत के अरुणाचल प्रदेश में वहां के जो आदिवासी है, वहां के जो आदिवासी समुदाय है, उनमें मनाया जाने वाला एक पर्व के रूप में देखा जाता है, महोत्सव के रूप में। अरुणाचल प्रदेश की तांगसा जनजाति का उत्सव है बिहू कुहू महोत्सव, अरुणाचल प्रदेश राज्य में मनाया जाता है। अगर आपसे बिहू नृत्य पूछता कि वो कहां का, तो भारत के असम राज्य का। दोनों में अंतर है। निम्नलिखित में से किसे गांधी शांति पुरस्कार 2021 से सम्मानित किया गया? गांधी शांति पुरस्कार 2021 के लिए दिया गया है गीता प्रेस गोरखपुर। भारत की जितने भी पुराण हैं, हिंदू धर्म के जितने भी शास्त्र हैं, आपको पता है वो ऑथेंटिक सारे शास्त्र गीता प्रेस गोरखपुर से ही प्रकाशित होते हैं, है ना। रामायण, महाभारत, रामचरितमानस जब आप पढ़ेंगे तो उस पर लिखा रहता है गीता प्रेस गोरखपुर। तो इस संस्था को गांधी शांति पुरस्कार 2021 से सम्मानित किया गया था। इंपॉर्टेंट है, याद रखना। Fast track immigration trusted traveller programme launch करने वाला देश का पहला एयरपोर्ट कौन सा है? तो fast track immigration trusted traveller programme launch करने वाला देश का पहला एयरपोर्ट है इंदिरा गांधी इंटरनेशनल एयरपोर्ट। कहां पर? दिल्ली। देखिए क्या होगा, एक पोर्टल बनाया गया है जिस पर जो भी भारतीय हैं, एनआरआईज वगैरह हैं, वो अपने आप को रजिस्ट्रेट करा, रजिस्ट्रेशन कराएंगे अपना। रजिस्ट्रेशन में पासपोर्ट, वीजा, सारी चीजें, सारे डॉक्यूमेंट्स चेक होंगे। तो अब जब भी ये आएंगे तो जो इमिग्रेशन होता है उसमें इनको रुकना नहीं पड़ेगा। देख लिया, ये पहले से रजिस्टर्ड है, इस प्रोग्राम के तहत, तो ठीक सीधी सी बात है इनके डॉक्यूमेंट्स वेरीफाई हो चुके तो इनको जाने दिया जाएगा, तो टाइम कम लगेगा। Fast track immigration trusted traveller programme, ठीक है, इमिग्रेशन में टाइम ना लगे इसलिए। तो इंदिरा गांधी एयर, इंटरनेशनल एयरपोर्ट इसे लागू करने वाला देश का पहला एयरपोर्ट बना है। कहां पर है? नई दिल्ली। आगे आए, भारत की किस मिनिस्ट्री ने अस्मिता परियोजना शुरू की है? तो अस्मिता परियोजना भारत की मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन की एक परियोजना है। मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन भारत की शिक्षा मंत्रालय की परियोजना है। इस परियोजना के तहत 22 भारतीय भाषाओं में 1000 से ज्यादा पुस्तकें प्रकाशित करना लक्ष्य है मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन का, ताकि भारत के जितने भी अलग अलग स्थानीय स्टूडेंट हैं अलग अलग लैंग्वेजेस के, उन्हें पढ़ने के लिए प्रॉपर सारा कंटेंट अवेलेबल हो उनकी मातृभाषा में, है ना, ताकि साइंस आर्ट के क्षेत्र में वो तरक्की करे तो उनकी मातृभाषा में वो पढ़ पाए। तो मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन ने शुरू की है इसके लिए अस्मिता परियोजना। रानी दुर्गावती श्री अन्न प्रोत्साहन योजना किस राज्य सरकार द्वारा शुरू की गई? रानी दुर्गावती श्री अन्न प्रोत्साहन योजना को शुरू किया है मध्य प्रदेश सरकार ने। किसने? मध्य प्रदेश गवर्नमेंट ने। रानी दुर्गावती श्री अन्न प्रोत्साहन योजना। इस योजना की बात करें तो ऑब्वियस सी बात है, श्री अन्न किसको बोलते हैं? मोटे अनाज को, ज्वार, बाजरा, मक्का, रागी, इनको प्रमोट करना राज्य सरकार का मुख्य उद्देश्य है। जो किसान है जो मोटे अनाज उत्पादित करते हैं उनको पर किलो पर दस रुपए प्रोत्साहन राशि दी जाएगी इस योजना के तहत। तो रानी दुर्गावती श्री अन्न प्रोत्साहन योजना मध्य प्रदेश गवर्नमेंट की योजना है। हाल ही में सचिन तेंदुलकर का स्टेच्यू किस स्टेडियम में लगाया गया है? तो सचिन तेंदुलकर का स्टेच्यू लगाया गया है वानखेड़े स्टेडियम मुंबई में। आपको पता है सचिन तेंदुलकर मुंबई से हैं और वानखेड़े स्टेडियम से ही उन्होंने अपना क्रिकेट करियर शुरू किया था। तो सचिन तेंदुलकर का स्टेच्यू भी भारत के जिस स्टेडियम में लगा है वो वानखेड़े स्टेडियम मुंबई में स्थित है। ठीक है, तो महाराष्ट्र के मुख्यमंत्री एकनाथ शिंदे ने मुंबई के वानखेड़े स्टेडियम में सचिन तेंदुलकर के स्टेच्यू का अनावरण किया था। फीफा वर्ल्ड कप 2026 का आयोजन किस देश में किया जाएगा? तो फीफा वर्ल्ड कप 2022 में कहां आयोजित किया गया था पता है? कतर में। ठीक है, 2022 में आयोजित किया गया था कतर में। और 2026 के फीफा वर्ल्ड कप की बात करें तो यह संयुक्त रूप से तीन देशों में आयोजित किया जाएगा, अमेरिका, कनाडा और मैक्सिको। कहां पर? अमेरिका, कनाडा और मैक्सिको। तो फीफा वर्ल्ड कप 2026 का आयोजन संयुक्त रूप से अमेरिका, कनाडा और मैक्सिको में किया जाएगा। इसके बाद आइए, ग्लोबल हंगर इंडेक्स 2023 में भारत की रैंक क्या है? ग्लोबल हंगर इंडेक्स 2023 में भारत को 111वीं रैंक पर रखा गया है। आंसर ए यहां पर सही हो जाएगा। 2023 का इंडेक्स 2023 के लास्ट में आया था। 125 देशों को इस इंडेक्स में काउंट किया गया था, जिसमें भारत को ग्लोबल हंगर इंडेक्स में 111वीं रैंक पर रखा गया। 2022 के इंडेक्स में 121 देशों में भारत को 107वीं रैंक पर रखा गया था। अब 2023 में भारत की रैंक हो जाती है ग्लोबल हंगर इंडेक्स में 111वीं। इस इंडेक्स में ऑल ओवर अगर हम पहले स्थान पर देखें तो पहले स्थान पर रखा गया है बेलारूस को, सेकेंड प्लेस पर संयुक्त रूप से बोस्निया और हर्जेगोविना को और थर्ड प्लेस पर रखा गया है चिली को। 2023 के इंडेक्स में पहले नंबर पर बेलारूस हो जाता है। भारत की रैंक पूछे तो ग्लोबल हंगर इंडेक्स 2023 में भारत की रैंक है 111। United Nation Sustainable Development Solution Network द्वारा जारी की गई वर्ल्ड हैप्पीनेस रिपोर्ट 2024 में भारत की रैंक क्या है? तो देखिए, United Nation Sustainable Development Solution Network ने कुछ समय पहले वर्ल्ड हैप्पीनेस रिपोर्ट 2024 को लॉन्च किया था, जिसमें भारत को हैप्पीनेस के मामले में 126वीं रैंक पर रखा गया। टोटल 143 कंट्रीज इनमें इस इंडेक्स में काउंट की गई थी। पहले स्थान पर रखा गया फिनलैंड को, सेकंड पर डेनमार्क और थर्ड पर रखा गया है आइसलैंड को। भारत की रैंक क्या हो जाती है? 126। और आखिरी देश है इस इंडेक्स में अफगानिस्तान। देखिए 2024 के इंडेक्स में वर्ल्ड हैप्पीनेस इंडेक्स में भारत को 126वीं रैंक पर रखा गया। 2023 में भी भारत को 126वीं ही रैंक दी गई थी। तो आंसर हो जाता है यहां पर answer C, world happiness report 2024 में भारत की रैंक है 126। आगे मार्च 2024 में सिपरी द्वारा जारी किए गए आंकड़ों के अनुसार दुनिया का सबसे बड़ा हथियार आयातक देश कौन सा है? तो देखिए सिपरी ने कुछ समय पहले दुनिया के सबसे बड़े हथियार आयातक देश की लिस्ट जारी की है। सिपरी की इस रिपोर्ट के अनुसार 2024 में भारत विश्व का सबसे बड़ा हथियार आयातक देश बना है। आंसर भी यहां पर सही हो जाएगा। भारत दुनिया का सबसे बड़ा हथियार आयातक देश है सिपरी की रिपोर्ट के अनुसार। सबसे ज्यादा हमने जो हथियार है वो रशिया से खरीदे हैं। हमने जो 100% हथियार खरीदे होंगे उनमें से 36% हमने अकेले रशिया से खरीदे हैं। तो भारत विश्व का सबसे बड़ा हथियार आयातक इंपोर्टर कंट्री है, ठीक है। इंपोर्ट सबसे ज्यादा हथियारों का इंपोर्ट करने वाली कंट्री मार्च 2024 में सिपरी की रिपोर्ट के अनुसार कौन? इंडिया। अब देखिए सेकेंड स्थान पर इस सूची में रखा गया है सऊदी अरब को और तीसरे स्थान पर रखा गया है कतर को। यहां पर आपको यह याद रखना पड़ेगा कि भारत ने सबसे ज्यादा हथियार किस देश से खरीदे, तो सबसे ज्यादा हथियार खरीदे हैं हमने रशिया से।
भारत का सबसे बड़ा निवेशक देश कौन सा है? तो भारत में सबसे बड़ा निवेशक देश है सिंगापुर। आंसर डी हो जाएगा। सिंगापुर ने देखिए लास्ट वन ईयर में 17.2 अरब डॉलर का निवेश भारत में किया है और इसके साथ भारत में सबसे बड़ा निवेशक देश बना है सिंगापुर। सेकेंड प्लेस पर आता है इस सूची में मॉरिशस, 6.1 अरब डॉलर का इसने निवेश किया और तीसरे स्थान पर आता है अमेरिका, जिसने 6 अरब डॉलर का भारत में निवेश किया। सबसे बड़ा निवेशक देश कौन जिसने सबसे ज्यादा इंडिया में निवेश किया है? तो वो हो जाता है सिंगापुर। हाल ही में चर्चित मियावाकी पद्धति का संबंध किससे है? तो मियावाकी पद्धति की बात करें तो यह वृक्षारोपण की एक जापानी पद्धति है। भारत के पीएम नरेंद्र मोदी ने मन की बात कार्यक्रम में इसका उल्लेख किया था। ठीक है, तो चर्चा में आ गई थी मियावाकी पद्धति किससे संबंधित है? तो वृक्षारोपण की एक जापानी पद्धति है मियावाकी पद्धति। इकोनॉमिक इंटेलिजेंस यूनिट की ग्लोबल लाइवेबिलिटी इंडेक्स के अनुसार दुनिया का सबसे रहने योग्य शहर कौन सा है? तो इकोनॉमिक इंटेलिजेंस यूनिट की ग्लोबल लाइवेबिलिटी इंडेक्स के अनुसार दुनिया का सबसे रहने योग्य शहर है ऑस्ट्रिया का वीना शहर। कौन सा है? ऑस्ट्रिया का वीना। देखिए रिपोर्ट किसकी है? तो इकोनॉमिक इंटेलिजेंस यूनिट की है, ग्लोबल लाइवेबिलिटी इंडेक्स। इसके अनुसार दुनिया का सबसे रहने योग्य शहर ऑस्ट्रिया, जो कि एक यूरोपीय कंट्री है, इसका शहर है Vienna. Global human development index 2022 में भारत की रैंक क्या है? देखिए पहले तो आपको यह पता होना चाहिए कि global human development index UNDP के द्वारा जारी किया जाता है। 2023-24 की रिपोर्ट जारी की गई थी जिसमें ग्लोबल ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स 2022 के बारे में बताया गया और इसमें भारत को रैंक दी गई थी 134। भारत को रैंक दी गई 134। याद रखना, आंसर बी हो जाएगा। ग्लोबल ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स 2022 का ही अभी आया है कुछ समय पहले ही। तो यूएनडीपी इस रिपोर्ट को जारी करता है, ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स को जारी करता है। 134वीं रैंक पर रखा गया 2022 इंडेक्स में, ग्लोबल ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स 2022 में। देखिए 2021 का जो इंडेक्स आया था उसमें भारत को 135 रैंक पर रखा गया था। 2022 में 193 कंट्रीज को शामिल किया गया, भारत को 134वीं रैंक दी गई। ह्यूमन डेवलपमेंट के मामले में पहले स्थान पर रखा गया स्विट्जरलैंड को, सेकंड पर नॉर्वे और तीसरे पर है आइसलैंड। सबसे आखिरी देश है सोमालिया। तो ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स 2022 भारत की रैंक क्या है? 134।
2024 में कुल कितने पद्म पुरस्कार प्रदान किए जाने की घोषणा की गई थी? तो 2024 में ऑल ओवर अगर हम देखें तो 132 पद्म पुरस्कार प्रदान किए जाने की घोषणा की गई थी 25 जनवरी को। 25 जनवरी को 2024 के पद्म पुरस्कारों की घोषणा की गई। 2024 में 5 पद्म भूषण दिए गए, ठीक है, सत्रह पद्म, पांच पद्म विभूषण दिए गए, 17 पद्म भूषण दिए गए और 110 पद्मश्री अवार्ड की घोषणा की गई थी। ऑल ओवर अगर हम देखें तो 132 पद्म पुरस्कार दिए गए हैं 2024 में सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा। यह भी याद रखिएगा कि पद्म विभूषण कितने लोगों को दिया गया? 5, पद्म भूषण 17 और पद्मश्री 110। निम्नलिखित में से किसे 58th ज्ञानपीठ अवार्ड प्रदान किया गया? तो अट्ठावनवें ज्ञानपीठ पुरस्कार से सम्मानित किया गया है गुलजार को। गुलजार का आपने नाम सुना होगा, काफी फेमस व्यक्ति है। वैसे दो लोगों को दिया गया है एक साथ। देखिए, उर्दू भाषा के लिए उर्दू कवि गुलजार को दिया गया 58th ज्ञानपीठ अवार्ड और संस्कृत भाषा के लिए जगत गुरु रामभद्राचार्य जी, आप जानते हैं काफी फेमस पर्सनालिटी है, तो इन दोनों को ही अट्ठावनवें ज्ञानपीठ पुरस्कार से हाल ही में सम्मानित किया गया, जो कि 2023 के लिए दिए गए हैं। ठीक है, किस किस को? गुलजार और जगत गुरु रामभद्राचार्य जी। बारहवां विश्व Hindi सम्मान से किसे सम्मानित किया गया? बारहवां विश्व Hindi सम्मान से सम्मानित किया गया है डॉक्टर उषा ठाकुर को। किसे सम्मानित किया गया? डॉक्टर उषा ठाकुर को। याद रखिएगा, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। नेपाल में आयोजित एक कार्यक्रम के दौरान डॉक्टर उषा ठाकुर को बारहवां विश्व Hindi सम्मान से हाल ही में सम्मानित किया गया। आगे आते हैं, पीएम नरेंद्र मोदी को किस देश के सर्वोच्च नागरिक सम्मान या सर्वोच्च सम्मान Order of Saint Andrew the Apostle से सम्मानित किया गया? तो भारत के पीएम नरेंद्र मोदी को Order of Saint Andrew the Apostle सर्वोच्च नागरिक सम्मान दिया है रशिया ने। आंसर हो जाएगा आंसर बी, रशिया का सर्वोच्च नागरिक सम्मान है। 9 जुलाई को हाल ही में मास्को में पीएम नरेंद्र मोदी को रूस के सर्वोच्च नागरिक सम्मान से सम्मानित किया गया। भारत के पीएम रशिया का नागरिक सम्मान या सर्वोच्च नागरिक सम्मान पाने वाले पहले भारतीय और चौथे गैर रशियन व्यक्ति हैं। सर्वोच्च नागरिक सम्मान का नाम क्या है? Order of Saint Andrew the Apostle. किसे दिया गया? भारत के पीएम नरेंद्र मोदी को, पहले भारतीय। आईओसी के ओलंपिक ऑर्डर से सम्मानित होने वाले दूसरे भारतीय कौन है? तो आईओसी के ओलंपिक ऑर्डर, ठीक है, ओलंपिक में मतलब एक विशेष योगदान के लिए दिया जाने वाला ओलंपिक या आईओसी का सर्वोच्च सम्मान माना जाता है। इससे सम्मानित होने वाले दूसरे भारतीय बने हैं अभिनव बिंद्रा। आंसर बी। पहले इंडियन कौन है? कमेंट करना आप लोग, ठीक है। दूसरे भारतीय मैंने आपको बता दिए अभिनव बिंद्रा, नोट कीजिएगा।
पहले इंडियन कौन थे ओलंपिक ऑर्डर से सम्मानित होने वाले? मैं आपको डेली करंट अफेयर में बता चुका हूं, कमेंट कीजिएगा। यूनेस्को प्रेस स्वतंत्रता पुरस्कार 2024 किसे प्रदान किया गया? तो यूनेस्को प्रेस फ्रीडम अवार्ड 2024 से सम्मानित किया गया है फिलिस्तीनी पत्रकारों को। फिलिस्तीनी पत्रकारों को गाजा पर जो हमले हुए हैं इजराइल के, उसके बाद जो परिस्थितियां थी उसकी लाइव रिपोर्टिंग के लिए और इसके अलावा जोखिम भरे माहौल में भी अपनी पत्रकारिता को दृढ़तापूर्वक करने के लिए फिलिस्तीनी पत्रकारों को यूनेस्को ने यूनेस्को प्रेस स्वतंत्रता पुरस्कार 2024 से हाल ही में सम्मानित किया है। ठीक है, तो किसे दिया गया? फिलिस्तीनी पत्रकारों को। Answer A. भारत की पहली हाइड्रोजन से चलने वाली ट्रेन किस राज्य में प्रारंभ की जाएगी? हाइड्रोजन से चलने वाली भारत की पहली ट्रेन शुरू की जाने वाली है भारत के हरियाणा राज्य में। आंसर डी। ठीक है, भारत की पहली हाइड्रोजन से चलने वाली ट्रेन हरियाणा में प्रारंभ की जाएगी, जो जिंद से सोनीपत मार्ग पर संचालित की जाएगी। किस राज्य में? हरियाणा में। भारत की पहली हाइड्रोजन से चलने वाली ट्रेन, ठीक है, किस राज्य में शुरू की जाएगी? हरियाणा राज्य में। आगे आ जाएं, अगला क्वेश्चन देखो, ध्यान से पढ़ो। राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू 17 अगस्त को कोलकाता में विंध्यगिरि युद्धपोत को लॉन्च किया है, इन्होंने कर चुकी है। इसे किस प्रोजेक्ट के तहत बनाया गया? तो देखिए, राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने हाल ही में कुछ समय पहले कोलकाता में विंध्यगिरि युद्धपोत को लॉन्च किया था, जो कि प्रोजेक्ट 17A के तहत बनाया गया है। किसके तहत? प्रोजेक्ट 17A के तहत विंध्यगिरि जहाज को बनाया गया था। भारत और किस देश के मध्य में गेलेफू कोकराझार रेलवे लिंक परियोजना शुरू की जाएगी? तो गेलेफू कोकराझार रेलवे लिंक परियोजना को शुरू किया जाएगा भारत और भूटान के मध्य में। इंपॉर्टेंट है, नोट कीजिएगा। देखिए, भूटान के राजा कुछ समय पहले भारत यात्रा पर आए थे, वहां पर भारत और भूटान के मध्य में समझौता हुआ है। असम के कोकराझार और भूटान में गेलेफू के बीच में प्रस्तावित रेल लिंक के लिए अंतिम स्थान सर्वेक्षण पर दोनों ही सहमत हुए हैं, भारत और भूटान। तो भारत और भूटान के मध्य में भविष्य में यह रेल परियोजना शुरू की जाएगी, गेलेफू कोकराझार रेलवे लिंक परियोजना। कोकराझार भारत के असम में है और भूटान में है गेलेफू, इसी के नाम पर इस रेलवे लिंक परियोजना का नाम पड़ा है, भारत और भूटान के मध्य में। मीराबाई जन्मोत्सव की 525वीं जयंती पर कितने रुपए का सिक्का जारी किया गया? तो 525वीं जयंती थी, तो 525वीं जयंती पर 525 रुपए का एक स्मारक सिक्का जारी किया गया था कुछ समय पहले। तो देखिए, मीराबाई की जो 525वीं जयंती है वो मीराबाई जन्मोत्सव का आयोजन किया गया है उस पर उत्तर प्रदेश के मथुरा में। भारत के पीएम नरेंद्र मोदी ने यहां पर भाग लिया था और भारत के पीएम नरेंद्र मोदी के द्वारा 525 रुपए का एक सिक्का और एक डाक टिकट मीराबाई के जन्मोत्सव पर जारी किया गया था 525वीं जयंती के उपलक्ष्य में। नॉर्थ चैनल को पार करने वाले दुनिया के सबसे कम उम्र के व्यक्ति कौन बने? तो नॉर्थ चैनल को पार करने वाले दुनिया के सबसे कम उम्र के व्यक्ति बने हैं अंशुमन झिंगरन। आंसर डी। कौन बने? अंशुमन झिंगरन। नॉर्थ चैनल पार करने वाले दुनिया के सबसे कम उम्र के व्यक्ति बन गए। अंशुमन ने केवल 18 साल और 125 दिन में नॉर्थ चैनल को तैरकर पार किया है। ठीक है, गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड में इन्होंने अपना नाम दर्ज करवाया। तो नॉर्थ चैनल को तैरकर पार करने वाले सबसे कम उम्र के व्यक्ति वर्ल्ड में कौन? भारत के अंशुमन झिंगरन। कौन सा राज्य भारत की पहली कैनबिस मेडिसिन परियोजना का नेतृत्व करेगा? तो भारत की पहली कैनबिस मेडिसिन परियोजना का नेतृत्व करेगा भारत का जम्मू कश्मीर राज्य। कौन करेगा? जम्मू कश्मीर। देखिए, भारत में पहली बार कैनबिस मेडिकल परियोजना जम्मू कश्मीर में स्थापित की गई है। कैनबिस मतलब भांग, ठीक है, भांग से बनी दवाओं से कैंसर, डायबिटीज, मिर्गी या अदर जो डिसीज है उनका उपचार किया जा सकेगा भारत के जम्मू कश्मीर यूनियन टेरिटरी में। तो भारत की पहली कैनबिस मेडिसिन प्रोजेक्ट है ये कहां पर? भारत के जम्मू कश्मीर राज्य में। भांग से बनी दवाओं से इलाज किया जाएगा अलग अलग डिसीज का। नागालैंड राज्य से राज्यसभा की अध्यक्षता करने वाली पहली महिला सदस्य कौन बनी? तो नागालैंड राज्य से राज्यसभा की मेंबर एस वांगनोन कोन्याक राज्यसभा की अध्यक्षता करने वाली पहली महिला बनी है। बीजेपी की राज्यसभा की सांसद है नागालैंड से। तो एस वांगनोन कोन्याक राज्यसभा की अध्यक्षता करने वाली नागालैंड की पहली महिला सदस्य बनी है। वर्ल्ड सिटीज कल्चर फोरम में शामिल होने वाला भारत का पहला शहर कौन सा है? तो वर्ल्ड सिटीज कल्चर फोरम में शामिल होने वाला भारत का पहला शहर बना है कौन? तो यह बना है कर्नाटक का बेंगलुरु। ठीक है, तो कर्नाटक की राजधानी Bengaluru world cities culture forum में शामिल हुई है हाल ही में बेंगलुरु। हाल ही में किस भारतीय रेलवे स्टेशन को यूनेस्को द्वारा एशिया प्रशांत सांस्कृतिक विरासत पुरस्कार प्रदान किया गया? तो हाल ही में देखिए Asia Pacific cultural heritage award UNESCO के द्वारा हाल ही में दिया गया है एक भारतीय रेलवे स्टेशन को, जिसका नाम है बायकुला रेलवे स्टेशन। जानते कहां पर है? मूवीज में नाम सुना होगा आपने, मुंबई। मुंबई में स्थित है ऐतिहासिक बायकुला रेलवे स्टेशन, जिसे हाल ही में यूनेस्को ने एशिया प्रशांत सांस्कृतिक विरासत पुरस्कार से सम्मानित किया। बायकुला रेलवे स्टेशन, आंसर हो जाएगा आंसर डी।
हाल ही में जारी आंकड़ों के अनुसार सर्वाधिक बाघ किस राज्य में पाए जाते हैं? आप इजीली बता दोगे कि भारत में सबसे ज्यादा बाघ टाइगर मध्य प्रदेश राज्य में पाए जाते हैं। मध्य प्रदेश को इसीलिए टाइगर स्टेट कहा जाता है। एमपी में सबसे ज्यादा बाघ मध्य प्रदेश में। हाल ही में अंतर्राष्ट्रीय बाघ दिवस पर जो आंकड़े जारी हुए थे उसमें बताया गया था कि भैया मध्य प्रदेश में टोटल 785 बाघ देखने को मिलते हैं, सात सौ पिचासी। आखिरी ये टाइगर रिपोर्ट है, ठीक है ना। तो मध्य प्रदेश में सबसे ज्यादा टाइगर हैं सात सौ पिचासी। मणिपुर हिंसा से प्रभावित लोगों के राहत एवं पुनर्वास के लिए उच्चतम न्यायालय ने किसकी अध्यक्षता में समिति का गठन किया था? तो मणिपुर हिंसा से प्रभावित लोगों के राहत और पुनर्वास के लिए न्यायाधीश गीता मित्तल, जो कि जम्मू कश्मीर राज्य की पूर्व मुख्य न्यायाधीश रही है, ठीक है ना, इनकी अध्यक्षता में एक कमेटी का गठन किया गया था, एक समिति का गठन किया गया था ताकि मणिपुर हिंसा से प्रभावित लोगों के राहत और पुनर्वास के लिए काम किया जा सके, ठीक है ना। तो उच्चतम न्यायालय ने जम्मू कश्मीर उच्च न्यायालय की पूर्व मुख्य न्यायाधीश गीता मित्तल की अध्यक्षता में इस समिति का हाल ही में गठन किया था कुछ समय पहले। आंसर हो जाएगा आंसर ए। देखिए यहां पर क्वेश्चन हमारे 2023 और 2024 दोनों ही हमने कलेक्ट किए हैं। ध्यान से सुनिएगा, अगर आपको ये क्वेश्चन 2023 के एंड का लग रहा है तो आप समझिएगा डेढ़ दो साल का करंट अफेयर आपको SSC सीजीएल या किसी भी एग्जाम में पूछा जा रहा है। लास्ट थ्री ईयर का जो हम एग्जाम पैटर्न देख रहे हैं किसी भी एग्जाम का, डेढ़ दो साल का करंट अफेयर आता है। तो डेली करंट अफेयर में मैं आपको हमेशा से पढ़ता पढ़ाते आया हूँ, मैराथन में मैंने आपको हर चीज पढ़ाई है। तो यहाँ पर केवल हम क्वेश्चन आंसर ले रहे हैं, ठीक है, फटाफट, ताकि आपका रिवाइज हो जाए और यहीं से क्वेश्चन सबसे ज्यादा एग्जाम में आने की संभावना है, समझना। सुस्वागतम, ठीक है, पोर्टल का संबंध किस संवैधानिक संस्था से? सुस्वागतम पोर्टल मैंने आपको याद करो डेली करंट अफेयर में भी पढ़ाया था, सुप्रीम कोर्ट से संबंधित पोर्टल है, है ना। सुप्रीम कोर्ट में और ज्यादा एफिशिएंसी आए काम करने की, इसलिए सुस्वागतम पोर्टल को इन्होंने लॉन्च किया था। भारत का पहला कृषि डेटा एक्सचेंज और कृषि डेटा प्रबंधन फ्रेमवर्क किस राज्य में लॉन्च किया गया? तो भारत का पहला कृषि डेटा एक्सचेंज और कृषि डेटा प्रबंधन नेटवर्क लॉन्च किया गया भारत के तेलंगाना राज्य में। आंसर ए। तेलंगाना के जो सूचना प्रौद्योगिकी और उद्योग मंत्री तारक रामा राव, इन्होंने हैदराबाद में भारत का पहला कृषि डेटा एक्सचेंज और कृषि डेटा प्रबंधन फ्रेमवर्क को लॉन्च किया था। यह भारत का पहला, इसलिए इंपॉर्टेंट है। किस राज्य ने लॉन्च किया? तेलंगाना, ठीक है। इसरो के पहले सोलर मिशन का नाम क्या रखा गया था? इसरो इसरो के पहले सोलर मिशन का नाम रखा गया था आदित्य एल वन।
याद है आपको? आदित्य एल वन को हमने काफी बार पढ़ा भी है, अगर आपको याद हो तो, ठीक है। आदित्य एल वन, इसरो ने सौर मिशन आदित्य एल वन को 2 सितंबर को आंध्र प्रदेश के श्रीहरिकोटा से जो लॉन्च स्टेशन है सतीश धवन अंतरिक्ष केंद्र, वहां से P S L V C fifty seven के माध्यम से लॉन्च किया था। तो यह भी एक फैक्ट आपको याद रखना चाहिए कि भाई पहला जो हमारा सोलर मिशन था आदित्य एल वन, वो किस सैटेलाइट या लॉन्च व्हीकल से लॉन्च किया गया है, तो P S L V C fifty seven, ठीक है। लास्ट ईयर सितंबर 2023 में इसे लॉन्च किया गया था। चंद्रमा के दक्षिणी ध्रुव पर उतरने वाला पहला देश कौन सा बना? तो 2023 में चंद्रमा के दक्षिणी ध्रुव पर उतरने वाला पहला देश बना कौन? India, answer D. भारत के चंद्रयान थ्री मिशन के माध्यम से हम चंद्रमा के दक्षिणी ध्रुव पर उतरे थे 23 अगस्त 2023 में, है ना। तो दक्षिणी ध्रुव पर उतरने वाला पहला देश बना है इंडिया। ल्यूपेक्स मिशन इसरो और किस देश की अंतरिक्ष एजेंसी का संयुक्त मिशन है? तो LUPEX lunar polar exploration mission यह इसरो और जापानी अंतरिक्ष एजेंसी का एक संयुक्त मिशन है ल्यूपेक्स के नाम से, ठीक है। एक तो इसरो इसमें इन्वॉल्व है और जापानी एरोस्पेस एक्सप्लोरेशन एजेंसी, जापानी अंतरिक्ष एजेंसी है, इनका एक संयुक्त रोबोटिक चंद्र मिशन है, संयुक्त चंद्र मिशन है जिसको इंडिया में चंद्रयान फोर का भी नाम दिया जा रहा है। तो ल्यूपेक्स मिशन की बात करते हैं तो इंडिया की अंतरिक्ष एजेंसी इसरो और जापान की अंतरिक्ष एजेंसी के मध्य में संयुक्त रूप से इसे अनाउंस किया गया है, ठीक है। किस राज्य ने भारत का पहला एआई स्कूल लॉन्च किया? भारत का पहला AI school, artificial intelligence school launch किया है केरल राज्य ने। किसने? केरल। पूर्व राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद ने केरल की राजधानी तिरुवनंतपुरम में भारत के पहले एआई स्कूल का इनॉग्रेशन किया। वहां पर जो एजुकेशन है अब एआई के माध्यम से दी जाएगी। तो पहला एआई स्कूल भारत का कहां पर? केरल में। पर्टिकुलर प्लेस पूछे तो Thiruvananthapuram. One nation one election हेतु किसकी अध्यक्षता में कमेटी का गठन किया गया था? तो वन नेशन वन इलेक्शन के लिए रामनाथ कोविंद जी, जो कि भारत के पूर्व राष्ट्रपति रहे हैं, इनकी अध्यक्षता में कमेटी का गठन किया गया था, ठीक है ना। किसकी अध्यक्षता में? रामनाथ कोविंद जी की अध्यक्षता में one nation one election committee. Surya mission Aditya L one को किस प्रक्षेपण यान से छोड़ा गया? अभी मैंने आपको बताया, इजीली बता दोगे कौन सा है? PSLV C fifty seven, answer C.
सूर्य मिशन आदित्य एल वन को पीएसएलवी सी फिफ्टी सेवन के माध्यम से लॉन्च किया गया था लास्ट ईयर सितंबर 2023 में। भारत का पहला सौर मिशन, क्या नाम दिया गया? आदित्य एल वन। कौन सा लॉन्च व्हीकल यूज किया गया? PSLV C fifty seven. हाल ही में किस देश ने दुनिया का पहला पोर्टेबल अस्पताल आरोग्य मैत्री क्यूब बनाया है? तो दुनिया का पहला पोर्टेबल अस्पताल, एक स्थान से दूसरे स्थान पर ले जाए जाने वाला पोर्टेबल अस्पताल आरोग्य मैत्री क्यूब बनाया है इंडिया ने। किसने? इंडिया ने। ठीक है, भारत ने प्रोजेक्ट भीष्मा के तहत दुनिया का पहला आपदा अस्पताल तैयार किया। एक प्लेस से दूसरे प्लेस तक ले जाया जा सकता है और आठ मिनट में बनकर तैयार हो जाएगा भाई। पूरी तरह से स्वदेशी है, हमने ही निर्मित किया। दुनिया का पहला पोर्टेबल अस्पताल नाम रखा गया है आरोग्य मैत्री क्यूब। किसने बनाया? इंडिया ने। Answer D. देश की पहली सोलर सिटी कौन सी है? तो देश की पहली सोलर सिटी घोषित की गई है मध्य प्रदेश की सांची। मध्य प्रदेश में सांची रायसेन में आता है, एमपी का जिला है रायसेन, वहां पर सांची है। ठीक है, अशोक के सांची के स्तूप के लिए भी जाना जाता है। तो देश की पहली सोलर सिटी सांची है जो कि मध्य प्रदेश में स्थित है। चर्चित प्रोजेक्ट नमन किसके द्वारा शुरू किया गया? तो प्रोजेक्ट नमन को शुरू किया था भारतीय सेना ने, इंडियन आर्मी ने। क्यों? तो देखिए, भारतीय सेना ने प्रोजेक्ट नमन की शुरुआत की थी। उद्देश्य जितने भी पूर्व सैनिक है, जो शहीद सैनिक है, उनके परिजनों के कल्याण के लिए उन्हें सुविधाएं प्रदान करना, शिकायत निवारण केंद्र की स्थापना करना प्रोजेक्ट नमन का मुख्य उद्देश्य है। इंडियन आर्मी के द्वारा यह शुरू किया गया था। हाल ही में भारत के किस स्थल को इकतालीसवें विश्व धरोहर स्थल घोषित किया गया? तो इकतालीस, बयालीस, तैंतालीस है ना, तैंतालीस विश्व धरोहर स्थल घोषित किए जा चुके हैं। इकतालीसवां विश्व धरोहर स्थल पूछा गया है, किसे घोषित किया गया था जानते हैं? शांति निकेतन। आंसर बी। ठीक है, शांति निकेतन भारत के पश्चिम बंगाल के वीरभूमि जिले में स्थित है। यूनेस्को की विश्व धरोहर सूची में इसे शामिल किया गया। भारत का इकतालीसवां विश्व धरोहर स्थल है शांति निकेतन। अगला क्वेश्चन बयालीसवें विश्व धरोहर स्थल से, इसको भी देखते हैं। होयसल के पवित्र मंदिर, यहीं पर एक फैक्ट हमको मिल जाता है कि भारत के बयालीसवें विश्व धरोहर स्थल कौन? तो होयसल के मंदिर कहां पर है पता है? भारत के कर्नाटक राज्य में स्थित है। कर्नाटक में बेलूर, हेलेबीड, सोमनाथपुरा, यहां पर फैले हुए हैं होम होयसल के पवित्र मंदिर समूह, जिन्हें यूनेस्को की वर्ल्ड हेरिटेज लिस्ट में शामिल किया गया था, साइट में शामिल किया गया था, और यह भारत का बयालीसवां वर्ल्ड हेरिटेज साइट बनी थी।
तिरयालीसवीं वर्ल्ड हेरिटेज साइट इसके बाद पता है कौन बनी? असम के चराईदेव मैदान, असम में स्थित है। तिरयालीसवीं वर्ल्ड हेरिटेज साइट इसी साल घोषित की गई है। लोकसभा में महिला आरक्षण बिल नारी शक्ति वंदन अधिनियम किसने पेश किया था? तो आपको पता है 106वां संविधान संशोधन है नारी शक्ति वंदन अधिनियम, इसे पेश किया था कानून मंत्री अर्जुन मेघवाल ने। ठीक है, नाम दिया गया था नारी शक्ति वंदन अधिनियम। तो लोकसभा में महिला आरक्षण बिल है, लोकसभा, विधानसभा और दिल्ली विधानसभा में महिलाओं को वन थर्ड आरक्षण दिए जाने से संबंधित नारी शक्ति वंदन अधिनियम 106वां संविधान संशोधन है भारतीय संविधान में। अर्जुन मेघवाल ने इसे लोकसभा में रखा था जब ये लाया गया था। स्टेच्यू ऑफ वननेस किस राज्य में बनाया गया है? तो स्टेच्यू ऑफ वननेस की बात करें तो ये मध्य प्रदेश राज्य में बनाया गया है। क्या है भाई? तो ये ओमकारेश्वर में स्थित है, मध्य प्रदेश के खंडवा जिले में ओमकारेश्वर में स्थित है। एक ज्योतिर्लिंग भी है, आपको पता है। तो यहां पर आदि शंकराचार्य की प्रतिमा बनाई गई है 108 फीट ऊंची, नाम दिया गया स्टेच्यू ऑफ वननेस। कहां पर? एमपी में। भारत की पहली ट्रैफिक लाइट फ्री सिटी कौन सी है? भारत की पहली ट्रैफिक लाइट फ्री सिटी बनाई गई है राजस्थान का कोटा। आंसर डी, राजस्थान का कोटा शहर भारत की पहली ट्रैफिक लाइट फ्री सिटी है। हाल ही में घोषित tiger reserve Veerangana Durgavati tiger reserve किस राज्य में स्थित है? तो कुछ समय पहले ही टाइगर रिजर्व बना है नया, रानी दुर्गावती टाइगर रिजर्व की घोषणा की गई है मध्य प्रदेश राज्य में। तो मध्य प्रदेश का टाइगर रिजर्व बनेगा रानी दुर्गावती टाइगर रिजर्व, देश का चौपनवा टाइगर रिजर्व बनेगा ये। रानी दुर्गावती एमपी में शासिका रही है कभी गौड़ वंश की, तो उन्हीं के नाम पर रानी दुर्गावती टाइगर रिजर्व एमपी में देखने को मिलता है। ऑस्कर 2024 के लिए भारत की ओर से किस फिल्म को ऑफिशियल एंट्री दी गई थी? तो इंडियन गवर्नमेंट ने ऑफिशियली ऑस्कर के लिए भेजा था 2018 एवरीवन इज अ हीरो को, आंसर ए। ठीक है, तो ऑस्कर अवार्ड के लिए भारत की ये ऑफिशियल एंट्री थी, हालांकि जीत नहीं सकी, तो 2018 everyone is a hero Oscar के लिए भेजी गई थी। विश्व का सबसे ऊंचा फाइटर एयरफील्ड किस राज्य में बनाया जाएगा? तो वर्ल्ड का सबसे ऊंचा फाइटर एयरफील्ड बनाया जाएगा भारत के लद्दाख राज्य में। कहां पर? लद्दाख। ठीक है, लद्दाख स्थित न्योमा क्षेत्र है, वहां पर विश्व का सबसे ऊंचा फाइटर एयरफील्ड का निर्माण किया जाएगा। एयरफील्ड का शिलान्यास भारत के रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने किया था कुछ समय पहले। ठीक है, सड़क संगठन द्वारा 13,700 फीट की ऊंचाई पर इसका निर्माण किया जाने वाला है। तो वर्ल्ड का सबसे ऊंचा फाइटर एयरफील्ड कहां पर बनेगा? भारत के लद्दाख राज्य में।
हाल ही में आयुष्मान भव अभियान का शुभारंभ किसके द्वारा किया गया? तो आयुष्मान भव अभियान का शुभारंभ किया गया भारत की प्रेसिडेंट द्रौपदी मुर्मू के द्वारा। किसके द्वारा? द्रौपदी मुर्मू। ठीक है, 13 सितंबर 2023 को लास्ट ईयर के एंड में आयुष्मान भव अभियान का वर्चुअली इन्होंने इनॉग्रेशन किया था भारत की पीएम सॉरी भारत की प्रेसिडेंट द्रौपदी मुर्मू ने। उद्देश्य क्या है? तो भारत के हर गांव और कस्बे तक हेल्थ फैसिलिटीज प्रोवाइड करना, पहुंचाना आयुष्मान भव अभियान का मुख्य उद्देश्य है। वर्चुअली इनॉग्रेट किया था लास्ट ईयर 2023 में भारत की प्रेसिडेंट द्रौपदी मुर्मू ने। विश्व का सबसे बड़ा न्यूक्लियर फ्यूजन रिएक्टर किसने बनाया? तो विश्व का सबसे बड़ा न्यूक्लियर फ्यूजन रिएक्टर बनाया है जापान और यूरोपीय यूनियन ने मिलकर। आंसर हो जाएगा आंसर बी। और स्थापित कहां किया गया जानते हैं? जापान में। ठीक है, जापान के इबाराकी प्रांत में यह शुरू किया गया है, विश्व का सबसे बड़ा न्यूक्लियर फ्यूजन रिएक्टर। संयुक्त रूप से जापान और यूरोपीय यूनियन इसमें इन्वॉल्व है बनाने के लिए। स्थापना कहां हुई है? जापान के इराबाकी प्रांत में। प्रांत छोड़ सकते हो तो जापान याद रखिए। हाल ही में किस अफ्रीकी देश ने ओपेक समूह को छोड़ने की घोषणा की है? तो ओपेक जानते हैं कि इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन है पेट्रोलियम देशों का, है ना। तो इसमें कि इसकी सदस्यता हाल ही में छोड़ने की घोषणा की थी अंगोला ने। ठीक है, अफ्रीका का दूसरा सबसे बड़े तेल उत्पादक देश अंगोला ने ओपेक से हटने की घोषणा की है। अफ्रीकी देश है अंगोला, 2007 में ओपेक का मेंबर बना था। अब कुछ कारणों से, क्योंकि सेटिस्फाई नहीं था वो इस संगठन के काम से, तो अंगोला ने घोषणा कर दी है कि भैया वो ओपेक की सदस्यता छोड़ेगा। हाल ही में किस देश ने हिम तेंदुए को अपना राष्ट्रीय प्रतीक बनाया है? तो हिम तेंदुए को अपना नेशनल सिंबल के रूप में एक्सेप्ट किया है किर्गिस्तान ने, एशियाई देश। हिम तेंदुए को मध्य एशियाई देश किर्गिस्तान ने अपना राष्ट्रीय प्रतीक बनाया ताकि जो हिम तेंदुए उनका संरक्षण किया जा सके, लोगों को इसके प्रति अवेयर किया जा सके। तो हिम तेंदुए को अपना नेशनल सिंबल डिक्लेयर किया है किर्गिस्तान ने। यूपीआई सेवा स्वीकार करने वाला पहला यूरोपीय देश कौन सा है? यूपीआई सेवा को स्वीकार करने वाला पहला यूरोपीय देश बना है फ्रांस। कौन बना? फ्रांस। फ्रांस ने क्या एफिल एफिल टावर पर यूपीआई सेवा को शुरू किया है। अब किसी को भी एफिल टावर घूमना है तो वो डायरेक्ट पेमेंट करके अपना नाम रजिस्टर्ड करवा सकता है। तो यूपीआई को इस तरीके से अपनाने वाला पहला यूरोपीय देश बना कौन? फ्रांस। Answer C.
दुनिया में पहली एयर टैक्सी सेवा शुरू करने वाला विश्व का पहला शहर कौन सा है? तो दुनिया में पहली एयर टैक्सी सेवा शुरू करने वाला विश्व का पहला शहर बनेगा दुबई, यूएई का। दुबई शहर दुनिया की सबसे पहली एयर टैक्सी शुरू करने जा रहा है भाई। वर्ष 2026 में यूएई सरकार द्वारा इसे शुरू कर दिया जाएगा दुबई में। ठीक है, तो पहला शहर कौन बनेगा जिसने एयर टैक्सी की शुरुआत की? दुबई बनेगा। निम्नलिखित में से कौन सा देश नाटो का बत्तीसवां मेंबर बना था? तो NATO, North Atlantic Treaty Organization, इसकी बत्तीसवीं मेंबर कंट्री बनी थी कुछ समय पहले ही स्वीडन। ठीक है, यूरोपीय देश स्वीडन नाटो का बत्तीसवां सदस्य देश बना था। आंसर बी सही हो जाएगा। हाल ही में अफ्रीकी महाद्वीप द्वारा अपनाई गई याउंडे घोषणा किस बीमारी से संबंधित है? तो याउंडे घोषणा की बात करें जो कि अफ्रीकी महाद्वीप के 11 देशों ने एक साथ अपनाई थी, इस घोषणा पर हस्ताक्षर किए थे। मलेरिया डिसीज को समाप्त करने के लिए याउंडे घोषणा को अनाउंस किया गया था। तो आंसर हो जाएगा आंसर ए। देखिए अफ्रीका के सारे देश लगभग बहुत ज्यादा पिछड़े, तो गंदगी होने के कारण, मच्छरों के कारण प्रॉब्लम है मलेरिया की। तो 11 देशों ने एक साथ एक घोषणा पत्र पर हस्ताक्षर किए हैं। याउंडे घोषणा इसे नाम दिया गया है क्योंकि कैमरून की राजधानी याउंडे में यह सभा आयोजित की गई थी। ठीक है, मलेरिया डिसीज को खत्म करने के लिए ये सभी देश एक साथ आने वाले हैं। तो मलेरिया डिसीज से संबंधित है याउंडे घोषणा। चर्चित फ्रांसिस स्कॉट की ब्रिज किस देश में स्थित है? फ्रांसिस स्कॉट की ब्रिज की बात करें तो ये यूएसए अमेरिका में देखने को मिलेगा। आपको पता है कुछ समय पहले एक मालवाहक कंटेनर जहाज टकरा गया था फ्रांसिस स्कॉट की ब्रिज से, अमेरिका का ब्रिज है, जिसके कारण यह ब्रिज ढह गया था। अमेरिका की पटास्को नदी पर यह ब्रिज बना हुआ था। ठीक है ना, तो फ्रांसिस स्कॉट की ब्रिज कहां पर है? तो यूएसए में। फ्रांस लगाकर मत आ जाना क्योंकि यहां पर फ्रांसिस दिया, यही कंफ्यूजन होता है। ठीक है, ये क्वेश्चन है एग्जाम में आ चुका है, तो ध्यान रखना फ्रांसिस स्कॉट की ब्रिज कहां पर है? यूएसए में। इजराइल ने ईरानी हमले को रोकने के बाद अपने डिफेंस ऑपरेशन को क्या नाम दिया है? तो आपको पता है अभी इजराइल के जो फिलिस्तीन के साथ युद्ध चल रहा है उसमें ईरान का भी हमला हुआ था इजराइल पर, जिसके बाद ईरानी हमले को रोकने के लिए रोकने के लिए इजराइल ने अपने डिफेंस ऑपरेशन को आयरन शील्ड नाम दिया था। क्या नाम दिया था? आयरन शील्ड। ठीक है, इनका डिफेंस ऑपरेशन है किसका? इजराइल का। हाल ही में सिंगापुर और हांगकांग ने किस गैस की मौजूदगी के कारण भारतीय मसालों एमडीएच और एवरेस्ट को बैन किया था?
तो एमडीएच और एवरेस्ट इनमें मिला था एथिलीन ऑक्साइड, जिसके कारण हाल ही में कुछ समय पहले सिंगापुर और हांगकांग ने भारतीय मसालों को उनके यहां पर बैन कर दिया था। ठीक है, क्या मिला था? एथिलीन ऑक्साइड की मौजूदगी के कारण। चर्चा में रहा रवांडा बिल किस देश द्वारा पारित किया गया? तो रवांडा बिल को पारित किया है यूनाइटेड किंगडम या इंग्लैंड की गवर्नमेंट ने, ब्रिटेन बोल सकते हैं हम। तो यूनाइटेड किंगडम की गवर्नमेंट ने रवांडा बिल को कुछ समय पहले पारित किया था। डेली करंट अफेयर में मैं पढ़ा चुका हूं आपको बिल क्या है। किस देश द्वारा ब्लू रेसिडेंसी वीजा लॉन्च किया गया? ब्लू रेसिडेंसी वीजा को लॉन्च किया है यूएई ने। 10 साल के लिए यह वीजा दिया जाएगा, 10 सालों के लिए ब्लू रेसिडेंसी वीजा लॉन्च किया गया है। ठीक है, ऐसे लोग जिन्होंने पर्यावरण संरक्षण के लिए काम किया है, अपना योगदान दिया है, उन लोगों को ब्लू वीजा देगा कौन? ब्लू रेसिडेंसी वीजा देगा कौन? यूएई। दुनिया का पहला सिक्स जी डिवाइस किस देश ने लॉन्च किया? दुनिया का पहला सिक्स जी डिवाइस को लॉन्च किया है जापान ने। इससे अधिकतर जो टेक्नोलॉजिकल प्रयास हैं वो जापान ही सबसे अच्छे करता है। तो जापान ने दुनिया का पहला सिक्स जी डिवाइस को हाल ही में लॉन्च किया है। हाल ही में किस संघ ने दुनिया के पहले प्रमुख एआई कानून को मंजूरी प्रदान की? तो वर्ल्ड का पहला एआई को रेगुलेट करने वाला कानून लाया गया है जिसे मंजूरी दी है यूरोपियन यूनियन ने। आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस को रेगुलेट करने वाला, ठीक है ना, कृत्रिम बुद्धिमत्ता, इसको रेगुलेट करने वाला कानून है एआई एक्ट। किसने मंजूर किया? यूरोपीय यूनियन ने। दुनिया का पहला एआई कानून है ऑफिशियली। टोक्यो विश्वविद्यालय द्वारा किस देश के अटाकामा में विश्व की सबसे ऊंची वेधशाला का निर्माण किया गया? तो विश्व की सबसे ऊंची वेधशाला का निर्माण किया गया है टोक्यो यूनिवर्सिटी के द्वारा आटाकामा डेजर्ट या क्षेत्र में, जो हमें देखने को मिलेगा चिली, दक्षिण अमेरिकी देश। तो टोक्यो विश्वविद्यालय ने आटाकामा वेधशाला जो कि चिली में है इसका इनॉग्रेशन किया, जिसे दुनिया की सबसे ऊंची वेधशाला होने के लिए Guinness book of world record में दर्ज किया गया। यूनिफाइड पेमेंट इंटरफेस को अपनाने वाला पहला दक्षिण अमेरिकी देश कौन सा है? हमने यूरोपीय देश देखा था, अब यहां पर बात हो रही है कि यूपीआई को अपनाने वाला पहला दक्षिण अमेरिकी देश कौन? तो यह हो गया दक्षिण अमेरिकी देश पेरू, जिसने यूपीआई को अपनाया है अपने यहां पर। ठीक है, तो यूपीआई को अपनाने वाला पहला दक्षिण अमेरिकी देश कौन? पेरू। विश्व की सबसे ऊंची उष्णकटिबंधीय आर्द्र भूमि पेंटागन में लगी भीषण आग के कारण किस देश ने अपने यहां पर इमरजेंसी डिक्लेयर की थी? तो विश्व की सबसे बड़ी उष्णकटिबंधीय आर्द्र भूमि पेंटानल, सॉरी पेंटानल, में लगी आग के कारण अपने यहां पर इमरजेंसी डिक्लेयर की थी ब्राजील ने। किसने की थी? ब्राजील ने। ठीक है ना, यह विश्व की सबसे बड़ी उष्णकटिबंधीय आर्द्र भूमि है पेंटानल। इसमें कुछ समय पहले आग फैल गई थी, जिसके कारण ब्राजील ने अपने यहां पर इमरजेंसी डिक्लेयर की थी। निम्न में से कौन सा देश शंघाई सहयोग संगठन का दसवां सदस्य बना है? तो शंघाई सहयोग संगठन की दसवीं मेंबर कंट्री बनी है कुछ समय पहले बेलारूस। ठीक है, तो बेलारूस जो कि यूरोपीय देश है, शंघाई सहयोग संगठन का दसवां सदस्य देश बना है। चर्चा में रही ब्लू लाइन सीमा किन दो देशों के मध्य में स्थित है? तो इजराइल और लेबनान के मध्य में देखने को मिलेगी ब्लू लाइन सीमा। काफी सुर्खियों में थी कुछ समय पहले, क्योंकि इजराइल और लेबनान के मध्य में कुछ समय पहले हालात बिगड़ गए थे, क्योंकि इजराइल का अपने नेबर कंट्रीज के साथ युद्ध चल ही रहा है, तो लेबनान भी चपेट में था उस वक्त युद्ध के लिए। तो लेबनान और इजराइल के मध्य की सीमा है ब्लू लाइन, जो कि सुर्खियों में थी। विदेश मंत्री एस जयशंकर ने किस देश में भारत के पहले विदेशी जन औषधि केंद्र का इनॉग्रेशन किया? तो भारत के पहले विदेशी जन औषधि केंद्र का इनॉग्रेशन भारत के बाहर किया गया है मॉरिशस में, भारत के विदेश मंत्री एस जयशंकर के द्वारा। कुछ समय पहले ही 18 जुलाई को विदेश मंत्री एस जयशंकर ने मॉरिशस में भारत के पहले विदेशी जल सॉरी विदेशी जन औषधि केंद्र का इनॉग्रेशन किया। सभी लोगों को जो मेडिसिन है, दवाइयां हैं, कम दामों में उपलब्ध हो सके, जेनरिक जो मेडिसिन है कम दामों में उचित मूल्य पर उपलब्ध हो, यह उद्देश्य है जन औषधि केंद्र का। तो यह पहला विदेशी जन औषधि केंद्र है जो भारत के बाहर है। कहां पर? मॉरिशस में। पैराग्वे के नए राष्ट्रपति के रूप में किसे चुना गया है? तो पैराग्वे के नए राष्ट्रपति बने हैं सेंटियानो सेंटियागो पेना। ठीक है, कोलोराडो पार्टी पराग्वे के सदस्य हैं सेंटियागो पेना, जो कि पराग्वे के नए राष्ट्रपति के रूप में हाल ही में नियुक्त किए गए। ठीक है, वर्ल्ड बैंक के अध्यक्ष के रूप में किसे चुना गया? तो वर्ल्ड बैंक के अध्यक्ष कौन है? भारतीय मूल के व्यक्ति हैं अजय बंगा। ठीक है ना, भारतीय मूल के पूर्व master card CEO Ajay Banga World Bank के अध्यक्ष बने। एशियाई मूल के पहले व्यक्ति जो कि वर्ल्ड बैंक के अध्यक्ष बने, कौन है? अजय बंगा। हाल ही में सीबीआई के निदेशक के रूप में किसे नियुक्त किया गया? सेंट्रल ब्यूरो ऑफ इन्वेस्टिगेशन के कुछ समय पहले ही नए निदेशक नियुक्त किए गए हैं प्रवीण सूद। तो सीबीआई के वर्तमान निदेशक पूछे, डायरेक्टर पूछे तो कौन? प्रवीण सूद। कर्नाटक के डीजीपी थे प्रवीण सूद, इनको सुबोध कुमार जायसवाल के स्थान पर सीबीआई का नया डायरेक्टर कुछ समय पहले ही नियुक्त किया गया।
विश्व मौसम विज्ञान संगठन के नए अध्यक्ष के रूप में किसे चुना गया? तो विश्व मौसम विज्ञान संगठन, ठीक है, के नए अध्यक्ष चुने गए हैं डॉक्टर अब्दुल्ला अल मंडोस। आंसर है। WHO के अध्यक्ष गेरहार्ड एड्रियन के स्थान पर संयुक्त अरब अमीरात के मौसम विज्ञानी डॉक्टर अब्दुल्ला अल मंडोस को 2023 से 2027 तक, मतलब चार साल के लिए विश्व मौसम विज्ञान संगठन के नए अध्यक्ष के रूप में नियुक्त किया गया। तो अगर क्वेश्चन ऐसा आता है कि विश्व मौसम विज्ञान संगठन के अध्यक्ष किस देश से आते हैं, तो याद रखना संयुक्त अरब अमीरात के मौसम विज्ञानी है यूएई के। कौन? अब्दुल्ला अल मंडोस, जो कि विश्व मौसम विज्ञान संगठन के वर्तमान में अध्यक्ष के पद पर हैं। हाल ही में पेटेरी ओरपो किस देश के प्रधानमंत्री नियुक्त किए गए? तो पेटेरी ओरपो की बात करें तो ये नए प्रधानमंत्री बने हैं फिनलैंड के। कहां के? फिनलैंड। फिनलैंड में प्रधानमंत्री नियुक्त किए गए हैं पेटेरी ओरपो। पेटेरी ओरपो ने सना मारिन का स्थान लिया, जो कि पूर्व प्रधानमंत्री। तो फिनलैंड के वर्तमान पीएम याद रखना पेटेरी ओरपो है। आगे आइए, हाल ही में बास्केटबॉल फेडरेशन ऑफ इंडिया का अध्यक्ष किसे नियुक्त किया गया? तो बास्केटबॉल फेडरेशन ऑफ इंडिया के अध्यक्ष नियुक्त किए गए हैं आधव अर्जुन। कौन नियुक्त किए गए? आधव अर्जुन। तमिलनाडु बास्केटबॉल एसोसिएशन के अध्यक्ष हैं आधव अर्जुन, जो कि अब बास्केटबॉल फेडरेशन ऑफ इंडिया के नए अध्यक्ष के रूप में नियुक्त किए गए। तो बास्केटबॉल फेडरेशन ऑफ इंडिया का नया अध्यक्ष कौन? तो ये हो गए आधव अर्जुन। इसके बाद आइए, हाल ही में राष्ट्रीय हरित प्राधिकरण का अध्यक्ष किसे नियुक्त किया गया? तो राष्ट्रीय हरित प्राधिकरण मतलब नेशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल की बात करें तो इसके नए अध्यक्ष के रूप में जस्टिस प्रकाश श्रीवास्तव की नियुक्ति की गई है। प्रकाश श्रीवास्तव वर्तमान में हरित प्राधिकरण या राष्ट्रीय हरित प्राधिकरण के अध्यक्ष के पद पर हैं। 2010 में इसकी स्थापना हुई थी नेशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल की। नई दिल्ली में इसका हेडक्वार्टर देखने को मिलता है। अभी तक इसके अध्यक्ष के पद पर आदर्श कुमार गोयल थे। इनका कार्यकाल हाल ही में समाप्त हुआ और अब एनजीटी मतलब नेशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल के अध्यक्ष का पद प्रकाश श्रीवास्तव ने संभाला है। हाल ही में कंबोडिया का नया पीएम किसे नियुक्त किया गया? तो कंबोडिया जो कि एक एशियाई देश है, इसके नए प्रधानमंत्री के रूप में हुन मानेट की नियुक्ति की गई। आंसर हो जाएगा आंसर बी। तो कंबोडिया के नए पीएम कौन हो गए? हुन मानेट। कुछ समय पहले ही इनकी कंबोडिया के पीएम के रूप में नियुक्ति की गई है। देखिए फ्रेंड्स, अगर आप किसी भी एग्जाम की प्रिपरेशन कर रहे हैं तो आप सभी के लिए पर्टिकुलर जीएस के लिए आप सभी के लिए क्वेश्चन बैंक अवेलेबल है Root एप्लीकेशन पर और crazy gk trick एप्लीकेशन पर, जहां पर आपको जीएस के जितने भी सब्जेक्ट हैं, history, geography, polity, science, economics, art and culture, ये सभी सब्जेक्ट एमसीक्यूज फॉर्म में अवेलेबल है। टेन थाउजेंड प्लस आपको क्वेश्चन इस क्वेश्चन बैंक में देखने को मिलेंगे। आप यहां पर प्रैक्टिस कर सकते हैं किसी भी एग्जाम के लिए, क्योंकि देखिए हर एग्जाम में आपको जीएस का पोर्शन पूछा जाता है। करंट अफेयर मैं आपको लगातार crazy GK trick YouTube platform पर पढ़ाता रहता हूं। डेली करंट अफेयर भी मैं आपको रोज टीच करता हूं, तो आप डेली करंट अफेयर को वॉच कीजिए, क्योंकि वहां से हर एग्जाम में करंट अफेयर के क्वेश्चन आपके कवर हो जाएंगे। और सब्जेक्ट के लिए आप जीएस का ये क्वेश्चन बैंक लगा सकते हैं। एनालिसिस बेस्ड आपको सभी क्वेश्चन यहां पर देखने को मिलेंगे। टॉपिक वाइज सभी को कवर किया गया है और इसके अलावा अपडेटेड एमसीक्यूज एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से एग्जाम ओरिएंटेड जितने भी क्वेश्चन है जीएस के वो आपको यहां पर देखने को मिलेंगे। तो एक बार Root एप्लीकेशन और crazy GK trick एप्लीकेशन पर विजिट कीजिएगा। इस क्वेश्चन बैंक की लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप वहां पर जाकर इसे अवेल कर सकते हैं। चलिए अगला क्वेश्चन, विश्व एथलेटिक्स का अध्यक्ष किसे नियुक्त किया गया? तो वर्ल्ड एथलेटिक्स की बात करें तो इसके अध्यक्ष के रूप में सेबेस्टियन कोए की नियुक्ति की गई। वैसे सेबेस्टियन कोए को फिर से विश्व एथलेटिक्स के अध्यक्ष के रूप में चुना गया है। सबसे पहली बार सेबेस्टियन कोए 2015 में विश्व एथलेटिक्स के अध्यक्ष चुने गए थे। देखिए बुडापेस्ट में फिफ्टी फोर्थ विश्व एथलेटिक्स कांग्रेस में एक बार फिर से सेबेस्टियन कोए को विश्व एथलेटिक्स का या वर्ल्ड एथलेटिक्स के अध्यक्ष के रूप में चुना गया। तो विश्व एथलेटिक्स का अध्यक्ष का पद सेबेस्टियन कोए ने 2015 में संभाला था। एक बार फिर से हाल ही में इनकी अध्यक्ष के रूप में पुनः नियुक्ति की गई। विश्व एथलेटिक्स का अध्यक्ष कौन? Sebastian Coe. Film and television institute of India, जिसे एफटीआईआई के नाम से जाना जाता है, इसके अध्यक्ष के रूप में किसे नियुक्त किया गया? तो FTII film and television institute of India, इसके अध्यक्ष के पद पर वर्तमान में आर माधवन हैं। आर माधवन को कुछ समय पहले ही एफटीआईआई का अध्यक्ष नियुक्त किया गया था। आर माधवन का नाम सुना होगा, बॉलीवुड एक्टर हैं, काफी अच्छी अच्छी मूवीज दी है इन्होंने। हाल ही में शैतान एक मूवी आई थी, उसमें बहुत ही शानदार विलन का रोल प्ले किया था आर माधवन ने। ये एफटीआईआई के वर्तमान में अध्यक्ष और chairman of the governing council नियुक्त किए गए हैं। तो film and television institute of India का अध्यक्ष वर्तमान में कौन? आर माधवन, फिल्म अभिनेता। हाल ही में मोहम्मद मुइज्जू को किस देश का राष्ट्रपति चुना गया? तो कुछ समय पहले मोहम्मद मुइज्जू नए प्रेसिडेंट के रूप में नियुक्त किए गए थे मालदीव के। कहां के? मालदीव। आपको पता है मोहम्मद मुइज्जू एंटी इंडिया एक विचारधारा से बिलोंग करते हैं, एंटी इंडिया विचारधारा को फॉलो करते हैं। तो काफी काफी मतभेद हमें मालदीव और भारत के मध्य में इनके राष्ट्रपति बनने के बाद देखने को मिले हैं। तो मोहम्मद मुइज्जू की यहां पर बात हो रही है, मालदीव देश के लास्ट ईयर नए प्रेसिडेंट के रूप में इनकी नियुक्ति की गई थी। ठीक है, संयुक्त राष्ट्र में भारत के स्थायी प्रतिनिधि के रूप में किसे नियुक्त किया गया? यूनाइटेड नेशन में भारत के स्थायी प्रतिनिधि नियुक्त किए गए हैं अरिंदम बागची। आंसर ए। विदेश मंत्रालय के प्रवक्ता हैं अरिंदम बागची, जिन्हें जेनेवा में यूनाइटेड नेशन और अन्य इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन में भारत के स्थायी प्रतिनिधि के रूप में परमानेंट रिप्रेजेंटेटिव के रूप में अपॉइंट किया गया है। कौन? तो यह है अरिंदम बागची, यूनाइटेड नेशन में भारत के स्थायी प्रतिनिधि। सात दिसंबर को तेलंगाना राज्य के मुख्यमंत्री के रूप में किसने शपथ ली? तो लास्ट ईयर 2023 में 7 दिसंबर को तेलंगाना के सीएम के रूप में शपथ ली थी रेवंत रेड्डी ने। आंसर बी, तेलंगाना के सीएम बने हैं रेवंत रेड्डी। ठीक है, कांग्रेस जीत कर आई थी तेलंगाना में, आपको पता है। और 7 दिसंबर को कांग्रेस के नेता रेवंत रेड्डी ने तेलंगाना के नए सीएम के रूप में शपथ ली थी। रेवंत रेड्डी तेलंगाना में कांग्रेस के पहले मुख्यमंत्री हैं, है ना। अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय का अध्यक्ष किसे नियुक्त किया गया? तो इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस के अध्यक्ष के रूप में जस्टिस नवाफ सलाम की नियुक्ति की गई है। जानते कहां से बिलोंग करते हैं? ये बिलोंग करते हैं लेबनान से। लेबनान के न्यायाधीश है नवाफ सलाम, जो कि यूएसए के न्यायाधीश जॉन ई डोंग्यू के स्थान पर अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय के नए अध्यक्ष के रूप में चुने गए। रूस के न्यायाधीश किरिल गेवोग्रियन और युगांड सॉरी किरिल गेवोग्रियन को युगांडा के न्यायाधीश जूलिया सेबू टिंडे के स्थान पर उपाध्यक्ष के रूप में नियुक्त किया गया है। देखिए कंफ्यूजन होगा तो आप तो ये याद रख लीजिए अध्यक्ष और उपाध्यक्ष कौन। तो इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस के अध्यक्ष नवाब सलाम, ठीक है, लेबनान के हैं, और उपाध्यक्ष नियुक्त किए गए रूस के किरिल गेवोग्रियन, है ना। गैब्रियल अत्तल किस देश के सबसे युवा प्रधानमंत्री बने? तो गैब्रियल अत्तल की बात करें तो ये हाल ही में पीएम नियुक्त किए गए हैं फ्रांस के। कहां के? फ्रांस के। तो 8 जनवरी 2024 को फ्रांस की प्रधानमंत्री एलिजाबेथ बोर्न ने अपने पद से इस्तीफा दे दिया था और एलिजाबेथ के इस्तीफे के बाद फ्रांस के नए पीएम का पद संभाला है गैब्रियल अत्तल ने, ठीक है ना। ओके, कहां के पीएम? फ्रांस के। भारतीय पैरालंपिक समिति का अध्यक्ष किसे नियुक्त किया गया? भारतीय पैरालंपिक समिति के नए अध्यक्ष के रूप में देवेंद्र झाझरिया की नियुक्ति की गई है। इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखिएगा, किस खेल से है यह क्वेश्चन भी पूछा जा सकता है। तो देवेंद्र झाझरिया की बात करें तो भारत के पैरा जेवलिन थ्रोअर खिलाड़ी हैं, है ना। देवेंद्र झाझरिया पैरा भाला फेंक खिलाड़ी, जिन्हें हाल ही में भारतीय पैरालंपिक कमेटी का अध्यक्ष नियुक्त किया गया। इनके पहले भारतीय पैरालंपिक कमेटी के अध्यक्ष के पद पर दीपा मलिक थी, जिनके स्थान पर देवेंद्र झाझरिया की नियुक्ति की गई है, पैरा भाला फेंक खिलाड़ी।
केंद्रीय औद्योगिक सुरक्षा बल, जिसे सीआईएसएफ के नाम से जाना जाता है, इसकी पहली महिला महानिदेशक को नियुक्त की गई। तो पहली डायरेक्टर जनरल सीआईएसएफ की महिला को नियुक्त की गई जानते? नीना सिंह। आंसर डी। मैंने आपको काफी बार बोला है, अगर कुछ ऐसा होता है कि महिला ने पहली बार पद संभाला है तो ऐसे क्वेश्चन एग्जाम में काफी बार हमने देखे हैं। तो सीआईएसएफ की पहली महिला डायरेक्टर जनरल के रूप में किसकी नियुक्ति की गई? नीना सिंह की। संयुक्त राष्ट्र महासभा के उनसत्तरवें सत्र के अध्यक्ष के रूप में किसे चुना गया? काफी जगह पर उनसत्तर, उनहत्तर काफी डाउट होता है, तो सेवेंटी नाइन्थ सत्र बोल देते हैं हम यहां पर। सेवेंटी नाइन्थ सत्र किसका? यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली का। इसके अध्यक्ष के रूप में नियुक्त किया गया है फिलेमोन यांग को। आंसर है, इस साल सितंबर 2024 में सेवेंटी नाइन्थ सत्र आयोजित किया जाएगा यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली का, अध्यक्षता करेंगे फिलेमोन यांग। अब आपके दिमाग में आएगा सर ये है किस देश से, तो ध्यान रखिएगा कैमरून के पूर्व प्रधानमंत्री ये कौन? फिलेमोन यांग, जो कि यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली के सेवेंटी नाइन्थ सत्र के अध्यक्ष के रूप में चुने गए। ये जो सेवेंटी नाइन्थ सत्र है, जैसा कि अभी मैंने आपको बताया, सितंबर में आयोजित किया जाएगा यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली का। अध्यक्षता किसके पास है? फिलेमोन यांग के पास, कैमरून के पूर्व प्रधानमंत्री। Paris Olympic की जूरी में शामिल होने वाली पहली भारतीय महिला कौन? तो Paris Olympic की जूरी में शामिल होने वाली पहली भारतीय महिला बिल्किस मीर बनी है। बिल्किस मीर भारत के जम्मू कश्मीर राज्य से बिलोंग करती है, कैनोइंग खिलाड़ी है, पूर्व कैनोइंग खिलाड़ी बिल्किस मीर, जिन्हें Paris Olympic 2024 में जूरी सदस्य के रूप में नियुक्त किया गया था। ओके, ओलंपिक जूरी का सदस्य बनने वाली पहली भारतीय महिला बिल्किस मीर, जम्मू कश्मीर कैनोइंग से संबंधित। निम्नलिखित में से कौन मेक्सिको की पहली महिला राष्ट्रपति चुनी गई? मेक्सिको की पहली महिला प्रेसिडेंट चुनी गई है क्लाउडिया शिनबाम। आंसर सी। कौन बनी? क्लाउडिया शिनबाम, मेक्सिको की पहली महिला प्रेसिडेंट के रूप में कुछ समय पहले ही इनकी नियुक्ति हुई है। मेक्सिको जानते, उत्तरी अमेरिकी महाद्वीप का देश है, मैक्सिको सिटी इसकी कैपिटल है और पहली महिला राष्ट्रपति, पीएम तो नहीं बोला ना मैंने, राष्ट्रपति प्रेसिडेंट, ओके प्रेसिडेंट कौन बनी? क्लाउडिया शिनबाम। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को किस देश के सर्वोच्च नागरिक सम्मान order of the Druk Gyalpo से सम्मानित किया गया? तो order of the Druk Gyalpo की बात करें तो यह सर्वोच्च नागरिक सम्मान है भूटान का, जो कि कुछ समय पहले ही भारत के पीएम नरेंद्र मोदी को दिया गया। भारत के पीएम नरेंद्र मोदी को भूटान देश के सर्वोच्च नागरिक सम्मान order of the Druk Gyalpo से सम्मानित किया गया।
वर्ष 2023 के लिए 33वें सरस्वती सम्मान से किसे सम्मानित किया गया? 33वां सरस्वती सम्मान जो कि साहित्य के क्षेत्र में नॉर्मली दिया जाता है, इससे सम्मानित किया गया है हाल ही में किसे? प्रभा वर्मा को। आंसर सी। ठीक है, वर्ष 2023 के लिए 33वां सरस्वती सम्मान प्रभा वर्मा को दिया गया। कौन है भाई? तो केरल राज्य से बिलोंग करते हैं, पहले तो ये याद रखिएगा, मलयालम भाषा के कवि हैं, मलयालम भाषा के साहित्यकार हैं प्रभा वर्मा। तो मलयालम भाषा के साहित्यकार प्रभा वर्मा जो कि केरल राज्य से बिलोंग करते हैं, इन्हें इनके साहित्य के क्षेत्र में योगदान के लिए 33वें सरस्वती सम्मान से सम्मानित किया गया। मलयालम भाषा में साहित्य को ऊंचाइयों तक पहुंचाने के लिए यह सम्मान दिया गया है। किसे? प्रभा वर्मा को। निम्नलिखित में से किसे भारत से अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक समिति का सदस्य चुना गया? बहुत ही इजी क्वेश्चन है, आपको समझ में आ जाना चाहिए कि भारत से अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक समिति का सदस्य कौन बना है। दूसरी बार बना है, जो भी बना है, कौन था भैया? नीता अंबानी, है ना। तो आंसर मिल गया, आंसर हो जाएगा आंसर सी। नीता अंबानी भारत से अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक समिति की सदस्य चुनी गई थी कुछ समय पहले ही। वैसे यह दूसरी बार है कि नीता अंबानी अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक समिति की सदस्य चुनी गई थी 2024 के Paris Olympic के समय। इसके पहले 2016 में जो रियो ओलंपिक हुआ था ब्राजील के रियो डी जेनेरियो में, इसमें भी अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक समिति की पहली बार सदस्य बनी थी नीता अंबानी, पहली महिला अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक समिति के सदस्य बनने वाली। ओके, और अब दूसरी बार 2024 में जो Paris Olympic हुआ था उसमें भी इन्हें समिति का सदस्य चुना गया था। नाटो का महासचिव किसे नियुक्त किया गया? देखिए, नाटो के महासचिव के रूप में घोषित हो चुके हैं मार्क रूटे, आंसर सी। लेकिन अभी जेंस स्टोल्टेनबर्ग नाटो के महासचिव के पद पर हैं। अक्टूबर 2024 तक नाटो के महासचिव के पद पर जेम्स स्टोल्टेनबर्ग रहेंगे, लेकिन अक्टूबर में ज्वाइन कर लेंगे पद कौन? मार्क रूटे, है ना। इनके लिए चुनाव हो चुका है, अनाउंसमेंट हो चुकी है। अब अक्टूबर में जब जेम्स स्टोल्टेनबर्ग का कार्यकाल खत्म होगा महासचिव के रूप में, तो फिर मार्क रूटे अपॉइंट हो जाएंगे। तो कंफ्यूज मत होना, क्वेश्चन कैसा एग्जाम में आ रहा है ध्यान रखना। तो नीदरलैंड के प्रधानमंत्री है, मतलब नीदरलैंड से बिलोंग करते हैं मार्क रूटे, है ना। शायद अब तो प्रधानमंत्री के पद से हट चुके होंगे। नाटो के महासचिव नियुक्त किए गए, तो यहां पर यह याद रख लो नीदरलैंड से, ठीक है। और एक बार क्रॉस चेक कर लेना कि प्रधानमंत्री के पद पे है कि नहीं। मार्क रूटे महासचिव के रूप में 1 अक्टूबर को अपना पद संभालेंगे, है ना। तो अभी अक्टूबर तक जेंस स्टोल्टेनबर्ग नाटो के महासचिव के पद पर रहेंगे, फिर ज्वाइन करेंगे कौन? मार्क रूटे, है ना।
ऋषि सुनक के स्थान पर ब्रिटेन का प्रधानमंत्री किसे नियुक्त किया गया? ऋषि सुनक के स्थान पर ब्रिटेन के नए पीएम बने हैं किर स्टारमर। आपको ये याद रखना चाहिए क्योंकि भाई भारतीय मूल के व्यक्ति थे ऋषि सुनक ब्रिटेन के पीएम के पद पर, लेकिन अब ये हट चुके हैं। तो ऋषि सुनक के स्थान पर लेबर पार्टी के नेता किर स्टारमर ब्रिटेन के नए पीएम के रूप में नियुक्त किए गए। हाल ही में किसे बिम्स्टेक का महासचिव नियुक्त किया गया? तो बिम्स्टेक के महासचिव के रूप में नियुक्ति की गई है इंद्रमणि पांडे की। आंसर बी, किसकी? इंद्रमणि पांडे बिम्स्टेक के महासचिव के पद पर हैं अभी वर्तमान में। इनके पहले तेंजिन लेकफेल बिम्स्टेक के महासचिव थे। इनके स्थान पर भारत के इंद्रमणि पांडे को बिम्स्टेक का नया महासचिव नियुक्त किया गया और इस तरह से इंद्रमणि पांडे बिम्स्टेक के महासचिव बनने वाले पहले भारतीय व्यक्ति हैं। लता दीनानाथ मंगेशकर पुरस्कार 2024 से किसे सम्मानित किया गया? तो लता दीनानाथ मंगेशकर पुरस्कार 2024 में 2024 के लिए दिया गया है अमिताभ बच्चन को, बॉलीवुड अभिनेता। 24 अप्रैल 2024 को लता दीनानाथ मंगेशकर अवार्ड 2024 अमिताभ बच्चन को इससे सम्मानित किया गया। किस फिल्म को 96th एकेडमिक अवार्ड 2024 में बेस्ट पिक्चर के लिए ऑस्कर अवार्ड दिया गया? तो 96th एकेडमिक अवार्ड 2024 में बेस्ट पिक्चर के लिए ऑस्कर अवार्ड है ना, ये ऑस्कर की बात हो रही है, 96th ऑस्कर अवार्ड है। इसमें बेस्ट पिक्चर घोषित की गई थी कौन? ओपेनहाइमर। आंसर ए है ना, पहला न्यूक्लियर अटैक या जो न्यूक्लियर बम बनाया था ओपेनहाइमर, उनके जीवन पर ओपेनहाइमर मूवी को बेस्ट पिक्चर के लिए ऑस्कर दिया गया। वैसे कुछ और अवार्ड भी दिए गए जो मेन मेन हम देख लेते हैं। देखिए बेस्ट पिक्चर 96th ऑस्कर में कौन? ओपेनहाइमर। और बेस्ट एक्टर का जो अवार्ड है लीडिंग रोल के लिए वो भी ओपेनहाइमर के एक्टर को ही दिया गया, जिनका नाम है किलियन किलियन मर्फी, ओपेनहाइमर के एक्टर है लीडिंग रोल। और बेस्ट एक्ट्रेस की बात करें लीडिंग रोल में तो यह है Emma Stone in Poor Thing. Poor Thing movie के लिए एमा स्टोन को बेस्ट एक्ट्रेस का अवार्ड, ओपेनहाइमर के लिए किलियन मर्फी को बेस्ट मेल एक्टर है ना, best actor in leading role male, और ये best actress in leading role, ठीक है, फीमेल। तो बेस्ट पिक्चर ओपेनहाइमर। क्रिस्टोफर लक्सन किस देश के प्रधानमंत्री नियुक्त किए गए? तो क्रिस्टोफर लक्सन की बात करें तो ये नए पीएम बने हैं न्यूजीलैंड के। कहां के? न्यूजीलैंड। नाम क्या है? क्रिस्टोफर लक्सन। कंजर्वेटिव पार्टी के सदस्य क्रिस्टोफर लक्सन न्यूजीलैंड के नए पीएम कुछ समय पहले ही ये नियुक्त किए गए।
निम्नलिखित में से किसे गांधी शांति पुरस्कार 2021 से सम्मानित किया गया? तो गांधी शांति पुरस्कार जो कि कुछ समय पहले अनाउंस हुआ था 2021 के लिए, यह दिया गया है गीता प्रेस गोरखपुर को। आंसर है, काफी विवाद भी हुआ था इस चीज पर, है ना। तो गीता प्रेस गोरखपुर आप सभी को पता होना चाहिए कि भारत में जो हिंदू धर्म के शास्त्र हैं उनको ऑथेंटिसिटी से प्रमाणित करने का श्रेय गीता प्रेस गोरखपुर को दिया जाता है। बहुत अच्छे अच्छे शास्त्रों को ये लॉन्च करते हैं, प्रकाशित करते हैं, है ना। काफी प्रसिद्धि है गीता प्रेस गोरखपुर की। तो हिंदू धर्म में जितने भी शास्त्र अवेलेबल होते हैं वो अधिकतर गीता प्रेस गोरखपुर के होते हैं। इन्हें गांधी शांति पुरस्कार 2021 के लिए दिया गया था, बीजेपी के द्वारा दिया गया, तो कांग्रेस क्रिटिसाइज कर रही थी बार बार, और जो विपक्षी दल था उन्होंने क्रिटिसाइज किया था। गांधी शांति पुरस्कार 2021 से गीता प्रेस गोरखपुर को सम्मानित किया गया, ठीक है। हाल ही में सिंगापुर का राष्ट्रपति किसे नियुक्त किया गया? तो सिंगापुर के राष्ट्रपति कुछ समय पहले ही बने हैं थर्मन शनमुगरत्नम, सिंगापुर के राष्ट्रपति, ठीक है। तो सिंगापुर की पीपुल्स एक्शन पार्टी के सदस्य और भारतीय मूल के, भारतीय मूल के इसलिए भी इंपॉर्टेंट है, ठीक है, भारतीय मूल के थर्मन शनमुगरत्नम को सिंगापुर का नया राष्ट्रपति चुना गया और इस तरह से थर्मन शनमुगरत्नम सिंगापुर के नवे प्रेसिडेंट के रूप में हाल ही में नियुक्त किए गए, नवे राष्ट्रपति। बुक कायरोस के लिए इंटरनेशनल बुकर प्राइज 2024 प्रदान किया गया। यह बुक किसके द्वारा लिखी गई है? तो एक जर्मन लेखिका है जिनका नाम है जेनी एर्फनबेक। क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, नोट कीजिएगा। कियारोस या कायरोस के नाम से जानी जाती है जेनी एर्फनबेक, जो कि जर्मन एक लेखिका है, जर्मन भाषा में इन्होंने इस बुक को लिखा था। इसका English ट्रांसलेशन का श्रेय मिशेल हॉफमैन को दिया जाता है, ठीक है ना, इन्होंने ट्रांसलेट की थी। तो कायरोस के लिए जेनी एर्फनबेक और मिशेल हॉफमैन को इंटरनेशनल बुकर प्राइज 2024 दिया गया। एक्चुअल जर्मन लैंग्वेज में थी, बाद में English ट्रांसलेशन किया है आ, मिशेल ने, ठीक है ना। लिखी किसने? जेनी एर्फनबेक ने। International Booker prize 2024। Laureus world sports award 2024 में Laureus world sportsman of the year का पुरस्कार किसे दिया गया? तो लॉरियस वर्ल्ड स्पोर्ट्स अवार्ड 2024 में Laureus world sportsman of the year का अवार्ड दिया गया नोवाक जोकोविच को। जानते कौन है? सर्बिया के टेनिस प्लेयर हैं नोवाक जोकोविच, जिन्हें इस अवार्ड से हाल ही में सम्मानित किया गया, ठीक है। तो Laureus world sportsman of the year 2024 Novak जोकोविच, पांचवी बार इन्हें यह पुरस्कार दिया गया, सर्बिया के टेनिस खिलाड़ी। और वहीं पर Laureus sports women of the year 2024 की बात करें तो ये एटाना बोनमाटी को दिया गया, जो कि स्पेन की फुटबॉलर है महिला, एटाना बोनमाटी काफी फेमस है ये भी।
है ना। इसके अलावा Laureus team of the year 2024 का अवार्ड किसे दिया गया? तो स्पेन विमेंस फुटबॉल टीम को, ठीक है। सोहराय महापर्व का संबंध किस राज्य से? तो सोहराय महापर्व ये भारत के झारखंड राज्य में वहां के जो आदिवासी समुदाय है उनमें सेलिब्रेट किया जाता है। तो राज्य पूछा है तो ये हो जाएगा झारखंड। सोहराय पर्व झारखंड में आयोजित होने वाला एक आदिवासी महापर्व है। प्रतिष्ठित नॉर्मन ई बोरलॉग पुरस्कार 2023 किसे प्रदान किया गया? तो नॉर्मन ई बोरलॉग पुरस्कार 2023, ठीक है ना, 2000 हाल ही में दिया गया था, 2023 के लिए डॉक्टर स्वाति नायक को दिया गया। आंसर डी। अंतर्राष्ट्रीय चावल अनुसंधान की शीर्ष वैज्ञानिक है डॉक्टर स्वाति नायक भारती, ठीक है, इन्हें प्रतिष्ठित नॉर्मन ई बोरलॉग पुरस्कार 2023 प्रदान किया गया। 2023 में अर्थशास्त्र के लिए नोबेल पुरस्कार से किसे सम्मानित किया गया? 2023 में लास्ट ईयर जो नोबेल अवार्ड की घोषणा की गई थी 2023 के लिए, उसमें इकोनॉमी का जो नोबेल है वो क्लाउडिया गोल्डिन को दिया गया। किसे? क्लाउडिया गोल्डिन। काफी फेमस है, क्वेश्चन पूछा भी गया इन पर एग्जाम में। अमेरिका की हार्वर्ड यूनिवर्सिटी की प्रोफेसर है, यूएसए की, अमेरिका की, ठीक है, क्लाउडिया गोल्डिन, जिन्हें 2023 में इकोनॉमी के नोबेल से सम्मानित किया गया। वाई इंडिया मैटर्स किसके द्वारा लिखित पुस्तक है? उत्तराखंड पीसी पीएससी का जो एग्जाम हुआ था ना, उसमें क्वेश्चन पूछा गया था, वाई इंडिया मैटर्स किसके द्वारा लिखित बुक है? तो ये एस जयशंकर के द्वारा लिखी गई बुक है। एसएससी में इसके पूछे आने की संभावना है, ध्यान रखना। एस जयशंकर ने भारत का जो भारत के वैश्विक महत्व और भू राजनीतिक स्थिति के बारे में इस बुक में लिखा है। एस जयशंकर को जानते कौन है? भारत के विदेश मंत्री। वाई इंडिया मैटर्स इनके लिखित पुस्तक है। हाल ही में किसने मिस यूनिवर्स 2023 का खिताब जीता? मिस यूनिवर्स 2023 का खिताब जीता था शेनिस पलाशियो ने। आंसर है, ये जो प्रतियोगिता है अल सल्वाडोर की राजधानी सैन सल्वाडोर शहर में आयोजित की गई थी, जिसमें निकारागुआ की, ये भी इंपॉर्टेंट है, कहां की है? निकारागुआ। निकारागुआ की शेनिस पलाशियो ने 72 मिस यूनिवर्स 2023 का खिताब अपने नाम किया था। कौन? शेनिस पलाशियो, निकारागुआ की। भारत और बांग्लादेश के बीच में ग्यारहवां संप्रीति युद्ध अभ्यास कहां आयोजित किया गया था और इसका उद्देश्य क्या था? तो भारत, तो पहली चीज तो ये कि ग्यारह, देखिए संप्रीति वॉर एक्सरसाइज किन दो देशों के मध्य में आयोजित की जाती है, पहला क्वेश्चन। तो संप्रीति वॉर एक्सरसाइज इसका आयोजन किया जाता है भारत और बांग्लादेश की सेना के मध्य में, ठीक है। इस साल ग्यारहवां संप्रीति युद्धाभ्यास आयोजित किया गया था मेघालय के उमरोई में। सैन्य सहयोग स्थापित करना इसका मुख्य उद्देश्य था। तो आंसर हो जाएगा आंसर बी।
ग्यारहवां संप्रीति वॉर एक्सरसाइज भारत और बांग्लादेश के मध्य में मेघालय के उमरोई में आयोजित की गई है ना। संप्रीति युद्धाभ्यास किन दो देशों के मध्य में आयोजित होता है? भारत और बांग्लादेश। इस बार ग्यारहवां संस्करण था मेघालय के उमरोई में। वर्ष 2023 में लगातार दूसरे वर्ष ICC men's T twenty cricketer of the year का पुरस्कार किसे प्रदान किया गया? तो वर्ष 2023 में लगातार दूसरी बार आईसीसी पुरुष T twenty cricketer of the year का जो अवार्ड है वो दिया गया सूर्य कुमार यादव। टी ट्वेंटी के फाइनल में बहुत ही शानदार कैच इन्होंने पकड़ा था। 2023 के लिए भी इन्हें ICC men's T twenty cricketer of the year का अवार्ड दिया गया। तो ये हो गए Surya Kumar Yadav. All over category में ICC men's cricketer of the year 2023 के लिए पैट कमिंस घोषित किए गए थे, जो कि ऑस्ट्रेलियाई क्रिकेटर है पैट कमिंस। और ICC men's one day cricketer of the year 2023 की बात करें तो ये भारत के विराट कोहली। तो ICC men's T twenty cricketer of the year 2023 के लिए Surya Kumar Yadav, one day cricketer of the year 2023 के लिए विराट कोहली और men's cricketer of the year 2023 के लिए पैट कमिंस ऑस्ट्रेलियाई क्रिकेटर। 2023 में साहित्य के लिए नोबेल पुरस्कार से किसे सम्मानित किया गया? तो 2023 में साहित्य के लिए नोबेल दिया गया था जॉन फासे को। कहां के? नॉर्वे के लेखक है, नॉर्वेजियन, ठीक है, लेखक, नॉर्वेजियन लेखक जॉन फासे को 2023 के लिए नोबेल ऑफ लिटरेचर, है ना, साहित्य के नोबेल पुरस्कार से सम्मानित किया गया था जॉन फासे। विक्ट्री सिटी के लेखक कौन है? यह क्वेश्चन बार बार एग्जाम में रिपीट होता है। विक्ट्री सिटी अगर इसकी बात करें तो इसके लेखक है सलमान रुश्दी, बहुत ही फेमस ऑथर है, है ना। पद्मश्री और गजल गायक पंकज उधास का निधन हुआ था। इन्हें किस वर्ष पद्मश्री से सम्मानित किया गया था? तो गजल गायक पंकज उधास, है ना, पढ़ा भी हमने डेली करंट अफेयर में, चिट्ठी आई है, है ना, ये गाना किसका है? पंकज उधास का है। और उस गाने में जो आपको गाते हुए दिखते हैं वो पंकज उधास ही है। तो इनका निधन हो गया था हाल ही में, कुछ समय पहले। इन्हें 2006 में कला के क्षेत्र में इनके योगदान के कारण इन्हें पद्मश्री से सम्मानित किया जा चुका है। ठीक है, बहत्तर वर्ष की आयु में कुछ समय पहले ही पंकज उधास का निधन हुआ था, 2006 में पद्मश्री। विश्व मैराथन रिकॉर्ड धावक केल्विन किप्टन का निधन हो गया। केल्विन किप्टन का संबंध किस देश से था? तो विश्व मैराथन रिकॉर्ड धावक केल्विन किप्टन की बात करें तो ये केन्या से बिलोंग करते थे। एक सड़क दुर्घटना में कुछ समय पहले ही केल्विन किप्टन का 24 वर्ष की आयु में ही निधन हो गया। काफी फेमस थे, काफी रिकॉर्ड इनके नाम थे। तो केल्विन किप्टन, है ना, मैराथन धावक किस देश से हैं? केन्या, अफ्रीकी देश है।
नोबेल शांति पुरस्कार 2023 किसे प्रदान किया गया? तो 2023 के लिए नोबेल शांति पुरस्कार, नोबेल ऑफ पीस किसे दिया गया था? नरगिस मोहम्मदी, ईरान की एक महिला मानवाधिकार कार्यकर्ता है, ह्यूमन राइट एक्टिविस्ट, ईरान की, जेल में बंद है नरगिस मोहम्मदी। इन्हें नोबेल शांति पुरस्कार 2023 से सम्मानित किया गया था last year. Draupadi Murmu from tribals hinterland to Raisina hills पुस्तक किसके द्वारा लिखी गई है? तो द्रौपदी मुर्मू के जीवन पर कि कैसे वो एक मतलब ट्राइबल एरिया से आए और आगे चलकर रायसीना हिल्स तक भारत के राष्ट्रपति पद का उन्होंने सफर तय किया, है ना। तो उनके जीवन पर एक इंटरेस्टिंग सी बुक लिखी है कस्तूरी रॉय ने। आंसर डी हो जाएगा। कस्तूरी रॉय की बुक है। इस पुस्तक में द्रौपदी मुर्मू के जीवन पर बताया गया है, उनके अनुभव बताए गए हैं, उनका जीवन कैसा संघर्ष भरा रहा भारत की प्रेसिडेंट द्रौपदी मुर्मू जी का, इसके बारे में उल्लेख किया है किसने? कस्तूरी रॉय ने। जुलाई 2023 में प्रसिद्ध चित्रकार वासुदेवन नंबूदिरी का निधन हो गया, ये किस राज्य से संबंधित है? तो देखिए जुलाई 2023 में लास्ट ईयर ये फेमस काफी थे, इसलिए हमने ये क्वेश्चन ऐड कर लिया है। वासुदेवन नंबूथिरी, इनका निधन हो गया था। ये भारत के केरल राज्य से संबंधित है, बहुत ही फेमस है। कहां से? भारत के केरल राज्य से। एक प्रसिद्ध चित्रकार और मूर्तिकार है ना, बहुत ही प्रसिद्ध चित्रकार और मूर्तिकार भारत के केरल राज्य से। कौन? चित्रकार वासुदेवन नंबूथिरी। भारतीय शास्त्रीय संगीत गायिका डॉक्टर प्रभा अत्रे का निधन हो गया। डॉक्टर प्रभा अत्रे किस घराने से संबंधित थी? तो देखिए शास्त्रीय संगीतज्ञ या गायिका डॉक्टर प्रभा अत्रे, कुछ समय पहले इनका निधन हुआ था। ये भारत में किराना घराने से संबंधित गायिका है, शास्त्रीय गायिका। किराना घराना भारतीय शास्त्रीय संगीत का एक बहुत ही फेमस घराना है, जिसकी गायिका थी डॉक्टर प्रभा अत्रे। इनका निधन पुणे में हो गया था। भारत के महाराष्ट्र में ही इनका जन्म हुआ था। कला के क्षेत्र में इनके योगदान के कारण 2000 सबसे पहले 1990 में इन्हें पद्मश्री अवार्ड दिया गया था। आगे चलकर 2002 में पद्म भूषण अवार्ड दिया गया और फिर 2022 में इन्हें पद्म विभूषण से भी सम्मानित किया जा चुका है। तीन बड़े अवार्ड मिले हैं सर्वोच्च नागरिक सम्मान, इसलिए भी इंपॉर्टेंट है। रिपीट करता हूं, 1990 में पद्मश्री, 2002 में पद्म भूषण और 2022 में पद्म विभूषण। डॉक्टर प्रभा अत्रे किराना घराने से संबंधित भारतीय शास्त्रीय संगीत गायिका, जिनका निधन हुआ था महाराष्ट्र में और महाराष्ट्र से ही ये संबंधित है। सर्वोच्च न्यायालय की न्यायाधीश बनने वाली पहली महिला कौन थी जिनका हाल ही में निधन हुआ? तो सुप्रीम कोर्ट की पहली महिला न्यायाधीश बनी थी कौन? फातिमा बीवी।
आंसर बी। कब? 1989 में। सुप्रीम कोर्ट की जज बनने वाली भारत की पहली महिला भारत के केरल राज्य से बिलोंग करती थी। ठीक है, केरल राज्य से बिलोंग करती थी और तमिलनाडु राज्य के राज्यपाल का पद भी संभाल चुकी है ये। 1989 में सुप्रीम कोर्ट की जज बनने वाली पहली महिला फातिमा बीवी का कुछ समय पहले ही निधन हो गया। भारत और यूएसए के बीच गगन शक्ति 2024 वायुसेना अभ्यास कहां आयोजित किया गया? तो भारत और यूएसए के मध्य में गगन शक्ति, देखिए पहले तो ये याद रखिएगा कि गगन शक्ति वायुसेना अभ्यास एयरफोर्स एक्सरसाइज किनके मध्य में आयोजित की जाती है? भारत और यूएसए। हाल ही में इसका आयोजन किया गया था भारत के राजस्थान के पोखरण में। कहां पर? पोखरण, राजस्थान। तो गगन शक्ति 2024 वायुसेना अभ्यास राजस्थान के पोखरण में आयोजित किया गया भारत और यूएसए की सेना के मध्य में। सूर्य पृथ्वी कक्षा के मध्य में लैग्रेंज पॉइंट में अंतरिक्ष यान स्थापित करने वाला भारत कौन सा देश बन गया है? आपको पता है हमने हमारा सौर मिशन लॉन्च किया था, पहला सौर मिशन भारत का हमने 2023 में लॉन्च किया था। क्या नाम था? आदित्य एल वन। काफी फेमस है, ध्यान रखना, Aditya L one. Lagrange point one पे इसकी स्थापना की गई थी सूर्य और पृथ्वी के मध्य में, और सूर्य और पृथ्वी की कक्षा के लैग्रेंज पॉइंट पर अंतरिक्ष यान स्थापित करने वाला भारत विश्व का चौथा देश बना है, है ना। तो इसरो का पहला सूर्य मिशन है, जैसा कि अभी मैंने आपको बताया, आदित्य एल वन, याद रखिएगा। 6 जनवरी 2024 को लैग्रेंज पॉइंट में यह दाखिल हुआ था। भारत और अमेरिका, भारत, अमेरिका, यूरोप और चीन, ये तीन पहले अपना अंतरिक्ष यान स्थापित कर चुके हैं। अब भारत चौथा देश बना है जिसने सूर्य और पृथ्वी की कक्षा के मध्य में लैग्रेंज पॉइंट पर अपना अंतरिक्ष यान स्थापित किया है। ठीक है, फोर्थ कंट्री। हाल ही में किस देश का मून स्नाइपर मिशन चंद्रमा पर उतरा है? तो मून स्नाइपर मिशन चंद्रमा पर उतरा है, इसने लैंडिंग की है, यह जापान का मून मिशन है। आंसर बी। ठीक है, तो जापान के मून स्नाइपर मिशन ने चंद्रमा पर सफलतापूर्वक लैंडिंग की है और इसके बाद जापान चंद्रमा पर पहुंचने वाला पांचवा देश बना वर्ल्ड का। पहले कौन कौन गया? तो अमेरिका, रूस, चीन और इंडिया, ये चार पहले जा चुके हैं और अब पांचवा देश कौन बना? जापान। तैतीसवें व्यास सम्मान से किसे सम्मानित किया गया? तैतीसवां व्यास सम्मान Hindi लेखिका पुष्पा भारती को दिया गया। इंपॉर्टेंट, नोट कीजिएगा।
तैंतीसवें व्यास सम्मान से पुष्पा भारती को पुष्पा भारती को सम्मानित किया गया। व्यास सम्मान 2023 से तैंतीसवां है, Hindi लेखिका पुष्पा भारती को प्रदान किया गया। इनकी काफी सारी साहित्य, काफी सारे जैसे यादें यादें और यादें काफी फेमस है इनका। तो आप तो यहां पर पुष्पा भारती को याद रखो। तैंतीसवें व्यास सम्मान 2023 से हाल ही में इनको सम्मानित किया गया। अंतरिक्ष में सर्वाधिक समय तक रहने वाले अंतरिक्ष यात्री कौन है? तो अंतरिक्ष में सबसे लंबे समय तक रहने वाले अंतरिक्ष यात्री की बात करें तो ये ओलेग कोनोनेको हैं। कहां के जानते हैं? रशिया के, रूस के एस्ट्रोनॉट हैं ओलेग कोकोनेको। अंतरिक्ष में पहला जो रिकॉर्ड था रुकने का वो 878 डेज था, 878 दिन। वो भी एक रशिया के ही एस्ट्रोनॉट के नाम था, तो उसी को तो, तोड़ा है रशिया के दूसरे एस्ट्रोनॉट ओलेग कोकोनेको ने। ओके, और 5 जून तक इन्होंने 1000 दिन पूरे कर लिए थे अंतरिक्ष में। तो इस तरीके से अंतरिक्ष में 1000 से भी ज्यादा दिन पूरे किए और सबसे लंबे समय तक अंतरिक्ष में रहने का रिकॉर्ड बनाया ओलेग कोकोनेको ने, रूसी अंतरिक्ष यात्री। कार टी सेल थेरेपी का इस्तेमाल किस बीमारी में किया जाता है? बहुत ही सिंपल है। कार टी सेल थेरेपी की बात करें तो ये कैंसर के इलाज के लिए उपयोग की जाती है। जीन थेरेपी है, कैंसर के इलाज के लिए इसका यूज किया जाता है। चंद्रमा के साउथ पोल पर उतरने वाली पहली प्राइवेट कंपनी इंट्यूटिव मशीन्स किस देश से संबंधित है? तो पहली प्राइवेट कंपनी की बात करें तो ये अमेरिका की है, जो कि चंद्रमा के साउथ पोल पर उतरी है। भारत भी उतरा था ना, तो अमेरिका की ह्यूस्टन बेस्ड एक प्राइवेट कंपनी है इंट्यूटिव मशीन्स का लैंडर ओडिसियस चंद्रमा के साउथ पोल पर उतरा है। तो चंद्रमा के साउथ पोल पर लैंड करने वाला अमेरिका भारत के बाद दूसरा देश बन गया। भले ही प्राइवेट एक अंतरिक्ष एजेंसी है, लेकिन उतरी तो सही, तो अमेरिका की थी, तो अमेरिका अब दूसरा देश बना, भारत लास्ट ईयर पहला देश बना था। चर्चा मेरा मिशन उत्कर्ष किस बीमारी से संबंधित है? मिशन उत्कर्ष की बात करें तो यह एनीमिया रोग के निवारण के लिए शुरू किया गया था, है ना। भारत के महिला एवं बाल विकास मंत्रालय ने मिशन उत्कर्ष की शुरुआत की थी। पांच राज्यों में नॉर्मली पायलट प्रोजेक्ट के रूप में इसको शुरू किया गया था। इसका मुख्य उद्देश्य जानते हैं क्या है? जितनी भी किशोर लड़कियां हैं, चौदह से अठारह साल की जितनी भी फीमेल है, उनको एनीमिया की कमी से होने वाली जितनी भी प्रॉब्लम्स है उनसे दूर करना। तो एनीमिया रोग से लड़ने के लिए, इसके निदान के लिए मिशन उत्कर्ष शुरू किया गया था महिला एवं बाल विकास मिनिस्ट्री के द्वारा। ठीक है, एनीमिया से संबंधित है मिशन उत्कर्ष।
दक्षिण भारत के किस राज्य में हाल ही में एक नई बीमारी लाइम डिसीज का पहला मामला सामने आया है? तो लाइम डिसीज का पहला मामला हमको देखने को मिला है भारत के केरल राज्य में। देखिए डिसीज के कोई मामले अगर नए आते हैं, आपको आंसर नहीं पता, मैं पहले ही बोल चुका हूं, अगर आंसर नहीं पता है तो तुक्का केरल पे लगाना, क्योंकि वहां से सबसे ज्यादा बाहर काम करने लोग जाते हैं और वहां से आते हैं, तो केरल में यह प्रॉब्लम सबसे ज्यादा देखने को मिली है। तो लाइम डिसीज नाम की एक बीमारी केरल में डिटेक्ट की गई है, पहला मामला केरल में देखने को मिला है। ठीक है, केरल का एक पर्टिकुलर एर्नाकुलम जिले में लाइव लाइम डिसीज का मामला देखने को मिला है। घातक बीमारी है, जानलेवा बीमारी है, जो कि बैक्टीरिया के कारण फैलती है। लाइम डिसीज मामला मिला है केरल में। वैज्ञानिकों ने किस ग्रह के चंद्रमा कैलिस्टो पर ओजोन के प्रमाण खोजे हैं? तो कोलेस्टो की बात करें तो ये जुपिटर का एक मून है, जुपिटर का चंद्रमा या उपग्रह बोल सकते, जुपिटर बृहस्पति है ना, तो बृहस्पति के उपग्रह कैलिस्टो पर हाल ही में ओजोन गैस की खोज की गई है वैज्ञानिकों के द्वारा, है ना। तो क्वेश्चन ऐसा भी आ सकता है कि कैलिस्टो किसका उपग्रह है? जुपिटर। राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने आईआईटी बॉम्बे में कार टी सेल थेरेपी की शुरुआत की। कार टी सेल थेरेपी किस बीमारी से संबंधित है? अभी हमने बात की थी। कार टी सेल थेरेपी कैंसर के इलाज से संबंधित है, जीन थेरेपी बताया था। तो जो भारत की प्रेसिडेंट है द्रौपदी मुर्मू, उन्होंने देखिए 4 मार्च को इसी साल भारतीय प्रौद्योगिकी संस्थान बॉम्बे में कैंसर के लिए कार टी सेल थेरेपी की शुरुआत की है। इससे अब कैंसर का इलाज किया जाएगा। भारत ने किस वर्ष तक अंतरिक्ष को मलबा मुक्त घोषित करने की लक्ष्य रखा है? तो स्पेस डेब्रिस की बात करें, जो अंतरिक्ष में कचरा है, सैटेलाइट का हो सकता है, अलग अलग किस्म का हो सकता है, तो भारत ने 2030 तक अंतरिक्ष क्षेत्र को मलबा मुक्त करने की घोषणा की है। इसरो के अध्यक्ष एम सोमनाथ ने घोषणा की थी कि भैया भारत को 2030 तक हम स्पेस डेब्रिस फ्री कर देंगे, है ना। हाल ही में किस राज्य ने वेस्ट नाइल फीवर के केसेस के बाद अलर्ट जारी किया? तो मैंने आपको बताया ऐसे केस कहां आते हैं सबसे पहले केरल। वेस्ट नाइल फीवर के केस देखने को मिले थे केरल में, काफी सारे लोग प्रभावित हुए थे और 5 से अधिक लोगों की मृत्यु हो गई थी, जिसके बाद केरल ने अपने राज्य में हाई अलर्ट घोषित किया था इस डिसीज के कारण। मच्छर के काटने से फैलने वाली बीमारी है, कौन सी है? वेस्ट नाइल फीवर, है ना। भयंकर बुखार आता है, जोड़ों में दर्द होता है, सिर चकराता है, दर्द होता है और फिर वॉमिटिंग वगैरह, और फिर अगर इलाज ना कराया जाए तो व्यक्ति की मृत्यु हो जाती है। तो वेस्ट नाइल फीवर के मामले सबसे पहली बार कहां देखने को मिले? केरल में, जिसने यहां पर अलर्ट भी जारी किया था इस फीवर के बाद।
भारत और कजाकिस्तान के बीच सातवां काजिंद 2023 संयुक्त सैन्य अभ्यास कहां आयोजित किया गया था? तो पहली चीज क्या नोट करना है हमको, काजिंद वॉर एक्सरसाइज किनके मध्य में आयोजित की जाती है? भारत और कजाकिस्तान के मध्य में। सातवां काजिंद 2023 संयुक्त सैन्य अभ्यास कुछ समय पहले ही आयोजित किया गया है कजाकिस्तान में। कहां पर? कजाकिस्तान। तो सातवां काजिंद 2023 संयुक्त सैन्य अभ्यास कजाकिस्तान में आयोजित किया गया था कुछ समय पहले। सातवां एडिशन है काजिंद वॉर एक्सरसाइज भारत और कजाकिस्तान के मध्य में आयोजित की जाती है। एआई स्पोक पर्सन विक्टोरिया शी किस देश में लॉन्च की गई? तो एक गवर्नमेंट एआई स्पोक पर्सन है विक्टोरिया शी, इसे लॉन्च किया है यूक्रेन ने। आंसर बी, किसने लॉन्च किया? यूक्रेन ने। यूक्रेन गवर्नमेंट ने ऑफिशियली अपना एआई स्पोक पर्सन लॉन्च किया है, एआई ये एक तरह का, और इसको नाम दिया गया है विक्टोरिया शी. किस कंपनी ने भारत में artificial intelligence tool Gemini launch किया है? तो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस टूल जेमिनी को कुछ समय पहले लॉन्च किया है गूगल ने भारत में, है ना। भारत में गूगल ने इस एआई टूल को लॉन्च किया है, जेमिनी नाम का है, ठीक है ना। भारत में अलग अलग लैंग्वेजेस में ये एप्लीकेशन अवेलेबल है आपकी किसी भी समस्या का समाधान करने के लिए। दुनिया की पहली लकड़ी से बनी सैटेलाइट लिग्नोसेट किस देश ने निर्मित की है? तो पहले तो ये याद रखिए कि दुनिया की सबसे पहली लकड़ी से बनी सैटेलाइट का नाम क्या है? लिग्नासेट या लिग्नोसेट। इसे लॉन्च किया है जापान ने। किसने? जापान ने बनाया है। जापान के शोधकर्ताओं ने लकड़ी से बनी दुनिया की पहली सैटेलाइट लिग्नोसेट निर्मित की है। कौन सा शहर कॉप 29 शिखर सम्मेलन की मेजबानी, आ, किस शहर ने कॉप सॉरी कौन सा शहर कॉप 29 शिखर सम्मेलन की मेजबानी करेगा, है ना। अभी आयोजित नहीं हुआ है, अब करेगा आगे चलकर। तो यह है अजरबैजान। याद रखना, इस साल कॉप 29 शिखर सम्मेलन, कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टीज, जलवायु परिवर्तन पर अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलन है, इसका आयोजन अजरबैजान के बाकू में किया जाएगा 11 से लेकर 24 नवंबर 2024 तक। अजरबैजान के बाकू में कॉप 29 सम्मेलन का आयोजित किया जाने वाला है। आप याद रखिएगा कॉप 28 है ना, ये लास्ट ईयर आयोजित किया जा चुका था यूएई में, ठीक है। तो कॉप 28 संयुक्त अरब अमीरात में आयोजित किया गया था और अब कॉप 29 अजरबैजान के बाकू में आयोजित किया जाएगा। इक्यानवीं इंटरपोल महासभा का आयोजन कहां, किस देश में किया गया? तो इक्यानवीं इंटरपोल महासभा का आयोजन किया गया है ऑस्ट्रिया के वीना में। कहां पर? ऑस्ट्रिया के वीना में। इक्यानवीं इंटरपोल महासभा का आयोजन ऑस्ट्रिया की राजधानी वीना में किया गया।
दुनिया भर के जितने भी वरिष्ठ पुलिस अधिकारी है उन्होंने पार्टिसिपेट किया ताकि इंटरनेशनल जो संगठित अपराध है और कोई अदर जो खतरे हैं उन पर चर्चा की जाए। तो इसके लिए इक्यानवीं इंटरपोल महासभा का आयोजन ऑस्ट्रिया के वीना में किया गया। ठीक है, पहला एआई सेफ्टी समिट 2023 का आयोजन किस देश में किया गया था? तो एआई पर, एआई की सेफ्टी से संबंधित पहला एआई सेफ्टी समिट 2023 का आयोजन किया गया था यूनाइटेड किंगडम में। ठीक है, एआई सेफ्टी समिट 2023 का आयोजन 1-2 नवंबर, मतलब दो दिवसीय सम्मेलन था 2023 में ब्रिटेन के बकिंघमशायर में आयोजित किया गया, ब्रिटेन या यूनाइटेड किंगडम। ठीक है, नवा भारत अंतर्राष्ट्रीय विज्ञान महोत्सव 2024 किस देश में आयोजित किया गया? नवा भारत अंतर्राष्ट्रीय विज्ञान महोत्सव 2024 का आयोजन किया गया है हाल ही में भारत के हरियाणा राज्य में। ठीक है, नवा भारत अंतर्राष्ट्रीय विज्ञान महोत्सव 2024 हरियाणा के फरीदाबाद में जनवरी 2024 में आयोजित किया गया था, 17 से लेकर 20 जनवरी तक। अंबुबाची मेले का संबंध किस राज्य से? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, पूछा जाता है। अंबुबाची मेले की बात करें तो कामाख्या देवी मंदिर जानते हैं कहां है? भारत के असम राज्य में है ना, कामाख्या देवी शक्तिपीठ है, यहीं पर अंबुबाची मेले का आयोजन किया जाता है। तो असम के नीलांचल पहाड़ पर एक शक्तिपीठ है प्रसिद्ध कामाख्या देवी, यहीं पर अंबुबाची मेले का आयोजन किया जाता है जो कि 3 दिन तक चलता है। तो अंबुबाची का मेला असम राज्य में आयोजित किया जाता है। मेजर ध्यानचंद खेल रत्न अवार्ड 2023 से किसे सम्मानित किया जाएगा? तो मेजर ध्यानचंद खेल रत्न अवार्ड 2023 से दिया जा चुका है, वैसे सम्मानित किया जा चुका है चिराग शेट्टी और सात्विक साईराज रंकी रेड्डी की जोड़ी को। मेजर ध्यानचंद खेल रत्न अवार्ड 2023 बैडमिंटन प्लेयर है दोनों, जोड़ी बना के खेलते अधिकतर बार, चिराग शेट्टी और सात्विक साईराज रंकी रेड्डी को दिया गया, बैडमिंटन खिलाड़ी। WHO द्वारा प्री क्वालिफाइड TAK 003 किस बीमारी की वैक्सीन है? तो WHO ने हाल ही में प्री क्वालिफाइड सर्टिफिकेट दिया है TAK 003 वैक्सीन को, जो कि डेंगू डिसीज के इलाज के लिए उपयोग में लाई जाती है। डेंगू का टीका है TAK 003, इसे WHO ने प्री क्वालिफिकेशन सर्टिफिकेट दिया है। यह जो टीका है जापान की तकीदा फार्मास्यूटिकल कंपनी ने विकसित किया है डेंगू के इलाज के लिए।
कॉप 28 सम्मेलन का आयोजन कहां किया जाएगा? अभी मैंने आपको बताया इसके बारे में। कॉप 28 सम्मेलन का आयोजन किया जाएगा कहां पर? संयुक्त अरब अमीरात। कहां किया गया, सॉरी कहां किया गया? तो 2023 में किया गया था संयुक्त अरब अमीरात। और कॉप 29 का आयोजन इस बार 2024 में कहां किया जाएगा? अजरबैजान के बाकू में, है ना। ठीक है, तो ये हो गया हमारा आंसर। पहले पारंपरिक चिकित्सा वैश्विक शिखर सम्मेलन का आयोजन कहां किया गया था? तो पहला पारंपरिक वैश्विक चिकित्सा शिखर सम्मेलन या वैश्विक चिकित्सा वैश्विक शिखर सम्मेलन, इसका आयोजन किया गया था गुजरात के गांधीनगर में। WHO और आयुष मंत्रालय के द्वारा पहले पारंपरिक चिकित्सा वैश्विक शिखर सम्मेलन का आयोजन 17 से लेकर 18 अगस्त 2023 तक गुजरात के गांधीनगर में किया गया था। ठीक है, तो यहां पर हमने SSC CGL के लिए जितने भी क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं, जितने भी एक्सपेक्टेड क्वेश्चन हैं जो कि एग्जाम में हमको देखने को मिल सकते हैं, उनको यहां पर सिंगल शॉट वीडियो में कवर किया है। क्वेश्चन आंसर एमसीक्यू फॉर्म में मैंने आपको सारे क्वेश्चन बताए, एक आध दो लाइन की मैंने आपको डिटेल भी बताई। I hope आपने पूरा वीडियो ध्यान से देखा होगा, बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो था। लास्ट मोमेंट पर इस वीडियो को देख के जाइएगा, इसकी पीडीएफ आपको मिल जाएगी, तो उसे भी आप ले लीजिएगा, अवेल कर लीजिएगा, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। इसके अलावा करंट अफेयर 2024 की आपको ईयरली पैकेज अवेलेबल है, मैं आपको शुरुआत में ही बता चुका हूं, इसकी भी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दी गई है, आप ज्वाइन कर सकते हैं, जहां पर आपको मंथली करंट अफेयर की e book, yearly current affair का जो हमारा पैकेज है, शंखनाद बुक, मंथली पीडीएफ और मंथली क्विज आपको सिंगल ईयरली पैकेज में अवेलेबल हो जाएगी। और इसके अलावा जो हमारा 101 लाइनर करंट अफेयर आता है हर मंथ, वो भी आपको यहाँ पर बोनस कंटेंट के रूप में अवेलेबल है। काफी नॉमिनल चार्जेस से डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक दी गई है, वहां पर आप इसे अवेल कर सकते हैं। I hope आज का सेशन आपको बहुत ही अच्छा लगा होगा। SSC CGL के जितने भी स्टूडेंट हैं, आप सभी को बेस्ट ऑफ लक। ध्यान से सारे क्वेश्चन को पढ़िएगा, पहले क्वेश्चन को पढ़िएगा फिर आंसर लगाइएगा, क्योंकि क्वेश्चन पर ही डिपेंड करता है कि हमारा आंसर सही जाएगा या नहीं। तो पहले ध्यान से क्वेश्चन को पढ़े बिना जल्दबाजी किए और एक एक क्वेश्चन को समझें और आंसर कीजिए। डेफिनेटली गारंटी है, अगर आप डेली करंट अफेयर वॉच करते हैं, आपने SSC CGL के लिए इस टारगेट वीडियो को देखा है, तो आपको एग्जाम में जितने भी क्वेश्चन करंट अफेयर के आएंगे वो आपने सब पढ़े हुए हैं, बिना टेंशन के आप आंसर कर पाएंगे। I hope session अच्छा लगा होगा। वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। फिर मुलाकात करेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक अपना ख्याल रखिएगा। जय हिंद, जय भारत।